हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी का स्वागत है लक्ष्य बैच में। सिलेक्शन इस बार पक्का होने वाला है आप लोगों का। आज से आपकी तैयारी जोरदार शुरू हो रही है। जो पहले टॉपिक्स मैं कवर कर रहा हूं, सबसे पहले हम बेसिक चीजें जानेंगे कि फ्रैक्शंस क्या हैं। क्यों सर? क्योंकि यार सारा खेला ही फ्रैक्शन का है। फ्रैक्शन इतना परेशान करके बैठा रहता है ना बच्चे को कि कभी कहीं आ जाता है एक बटे चार, तीन बटे पांच, एक बटे बारह, दो बटे सात, कुछ भी कहीं भी आ सकता है। तो अब इन चीजों पर हम चर्चा करने वाले हैं और काफी कुछ सीखेंगे भाई। सीखने के लिए आप आए हो मेरे पास और मैं ऐसा पढ़ाऊंगा कॉलर टाइट करके बहुत बढ़िया तरीके से। तो सभी विद्यार्थियों से कहूंगा यार एक बार वीडियो को शेयर पे लगा दो। और आज से लक्ष्य बैच की शानदार शुरुआत हम करने जा रहे हैं। पहला जो टॉपिक हम कवर कर रहे हैं वो फ्रैक्शन कर रहे हैं, उसका पार्ट वन है। चलिएगा पूरा प्लानिंग जानते हैं, लेकिन आपके लिए शानदार चीज बता देना चाहता हूं। अनअकैडमी पर अगर आप मेरे फाउंडेशन से जुड़ना चाहते हैं, फाउंडेशन में अलग खास बात है भाई, जिसको भी जीरो लेवल बेसिक से पढ़ना है, एक साल का बैच है, निश्चिंत होकर जुड़िए, सारी सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगी। ट्वेंटी परसेंट का ऑफर चल रहा है, वो केवल आज और कल के लिए वैलिड है, वो रिपब्लिक डे का ऑफर है। SAHIL10 लगाकर बीस परसेंट का ऑफर मिलेगा एसएससी नॉन टेक्निकल में फाउंडेशन के लिए, ठीक है। और अगर आप मेरे साथ प्रमाण बैच में जुड़ना चाहते हो, जो कि मेरा प्रैक्टिस बैच है, वो छह सौ अड़तालीस रुपए का है मात्र। सुबह नौ बजे क्लास चलती है, हर संडे टेस्ट होता है। हाँ, बड़ा मजा आता है जी बिल्कुल। इसमें भी आप SAHIL10 लगाकर जुड़ सकते हो। इसके लिए गोल जो है SSC maths by Sahil Khandelwal, ये गोल है, मेरा खुद का गोल है। यहां पर एसएससी नॉन टेक्निकल वाले में अगर आप Subscription लेते हो तो ट्वेंटी परसेंट अट्ठाईस जनवरी तक है, बस फायदा उठाओ, अभी जुड़ जाओ। साथ के साथ साढ़े बारह बजे मैं एक खास चीज और करा रहा हूं, आप लोग इसे भी फॉलो कर सकते हो। कई बच्चे सोचते हैं कि सर टॉपिक वाइज पीवाईक्यू मैं करा रहा हूं साढ़े बारह, आप इसे भी फॉलो कर सकते हो बेधड़क होकर। मैंने बोला है, मैंने तो सीएचएसएल वालों को भी बोला है कि आप इसे भी ले सकते हो, आप जो सीजीएल वाले हैं आप उसे भी ले सकते हो, क्योंकि कंटेंट में कभी कमी नहीं आनी चाहिए। जितना आप पढ़कर जाओगे उतना फायदेमंद आप लोगों के लिए होगा। ये मेरी पर्सनल राय है आप लोगों के लिए। तो आप साढ़े बारह बजे जो मेरी क्लास होती है उसे भी आप फॉलो कर सकते हो, करना चाहिए, ये मेरा मानना है, बाकी आप लोगों के ऊपर है, ठीक है। रात को आठ बजे कौन कौन सीटीएम ले रहा है बोलो? रात को आठ बजे कौन कौन सीटीएम ले रहा है अभी एग्जिस्टिंग मॉडल में? नहीं ले रहा तो लो, क्योंकि बहुत काम के क्वेश्चंस पर करा रहा हूं रात को आठ बजे। Link Telegram math by Sahil sir पर मिल जाती है, आप सब जानते भी हैं, आप समझदार भी हैं ना। हाँ चलिए लगातार लेते रहो भाई, है ना, क्योंकि आप, मुझे पता है जो पढ़ने वाला छात्र है उसे हर चीज की क्वालिटी पता होती है। लक्ष्य बैच जुड़ना ना भूलें, डेली सुबह ग्यारह बजे wifistudy यूट्यूब चैनल पर ये फ्री बैच है बिल्कुल आप लोगों के लिए जो चालू हो रहा है आज से। तो एक बार यार शेयर लगा दोगे क्या? एक बार शेयर तो हो जाना चाहिए।
खींच दो मीटर एक बार। चलिए आइए, और ये पूरा प्लानिंग है। फ्रैक्शंस दो दिन चलेगा, फिर मंडे से Simplification चालू हो जाएगा, फिर एवरेज, रेशियो, प्रपोर्शन, ये सारे के सारे चैप्टर्स हैं। इस तरह से हम पूरा कंप्लीट करेंगे, आराम से पढ़ेंगे, जल्दबाजी नहीं रहेगी, चीजें समझ में आनी पहला उद्देश्य रहेगा। बाकी आप जानते ही हैं प्रैक्टिस आपकी लगातार कंटिन्यू चली रही है। सीटीएम में, प्रमाण बैच में साढ़े बारह, बस इतना ही होता है सब विषय। चलिए चलिए आइए स्टार्ट करते हैं फ्रैक्शन। अच्छा, आप फ्रैक्शन से क्या समझते हैं, आप मुझे बता सकते हो क्या कि ये फ्रैक्शन क्या चीज है? ये फ्रैक्शन को बोलते हैं हम भिन्न, और भिन्न हमेशा कैसे लिखी जाती है आप लोगों को मैं समझा देता हूं। भिन्न हमेशा आपके ऐसे लिखी जाती है पी बाई क्यू की फॉर्म में, लेकिन कभी भी कोई भिन्न होगी ना उसमें क्यू आपका जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आपको मैं बोलता हूं कि किसी भी अंश, किसी भी हर को अगर जीरो कर दिया तो वह एक अनंत बन जाता है, और अनंत जो होता है जिसको हम इनफाइनाइट बोलते हैं, इनफाइनाइट एक क्या है, अनंत क्या है, अनडिफाइंड फॉर्म है। क्या अनंत को आप बता सकते हो कि अनंत क्या है? नहीं, ये आपका क्या होता है, अनडिफाइंड होता है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है ना, इसलिए हम अनंत जीरो नहीं करते हैं यार, जीरो नहीं होना चाहिए। पी बटे क्यू अगर मैं लिख रहा हूं तो कभी भी क्यू जीरो होना नहीं चाहिए, वरना फ्रैक्शन बिगड़ जाएगी, फ्रैक्शन बिगड़नी नहीं चाहिए भैया, समझ रहे हो मेरी बात आप लोग? चलिए, तो अगर मैं भिन्न की बात करूं तो क्या मैं आपसे एग्जाम्पल के तौर पर यह बोल सकता हूं कि तीन बटे सात भी भिन्न है, माइनस का दो बटे पांच भी भिन्न है, माइनस का एक बटे सात भी भिन्न है, एक बटे तीन भी भिन्न है, क्या जीरो भिन्न है, क्या सात बटे आठ भिन्न है, क्या आठ बटे तेरह भिन्न है, क्या सात बटे पांच भिन्न है? ये जितने भी मैंने एग्जाम्पल्स लिखे हैं इनमें आप में से किसी को कुछ समस्या है तो बताओ। क्या माइनस का बारह बटे सात भी भिन्न है? हाँ, चलिए, तो आप लोग सब चीज देख रहे हैं कि सब ये भिन्न ही तो है, ये सारी की सारी फ्रैक्शन ही होती हैं। लेकिन आप लोग, मैं कह दूं कि यार सभी लोग खड़े हो जाइए, सभी लोग, अभी यहां क्लास में कितने सारे लोग पढ़ रहे हैं, अब इन सभी लोगों से मैं बोलूं यार आप सभी लोग देखिए अपने आप को, आप सभी लोग स्टूडेंट हैं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि हो सकता है कि कोई पीछे पीछे की लाइन में कोई छोटा बच्चा खड़ा हो जिसकी उम्र कम करीबन ग्यारह साल हो, और एक बच्चा बाईस साल का हो, एक बच्चा अठारह साल का हो, तो आप लोगों को मैं कह तो स्टूडेंट सकता हूं, लेकिन आप लोगों के लिए एक अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड कर सकता हूं, और तभी मैं आप लोगों को कह पाऊंगा यार ये दस दस साल तक के बच्चे हैं, ये पंद्रह साल तक के बच्चे हैं, अठारह साल तक के बच्चे हैं, ये बीस साल तक के बच्चे हैं। तो क्या होता है कि अगर मैंने ये सारी भिन्न लिख दी तो ये सारी की सारी भिन्न हैं। कई बच्चे कह रहे हैं सर जीरो नहीं है, जीरो भी भिन्न है, इसको जीरो बटे एक भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जीरो बटे एक लिखा जा सकता है, जीरो बटे एक लिखा जा सकता है, एक बटे जीरो नहीं लिखा जा सकता या किसी संख्या बटे जीरो नहीं लिखा जा सकता, ऊपर जीरो हो सकता है। समझ समझ में आ रही है बात? भाई पूर्णांक तो भिन्न भी है ना, क्योंकि जीरो एक पूर्णांक होता है, आप समझदार हैं सब लोग, तो आप ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए तो मैंने एग्जाम्पल दिए सारे। तो फिर आप मुद्दा क्या कहना चाहते हो सर? मेरा मुद्दा यह है कि यहाँ छोटा है, यहाँ सात है, यहाँ दो है, यहाँ पांच है, यहाँ बारह है, यहाँ सात है, यहाँ एक है, यहाँ सात है, यहाँ एक है, यहाँ तीन है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, यहाँ सात है, यहाँ आठ है, यहाँ सात है, यहाँ पांच है। कभी तो कुछ ऊपर बड़ा, कभी कुछ नीचे, समझ में नहीं आया सर। मैं कहता हूं देखो अब अब समझना बात को कि ये जो ऊपर वाला भाग होता है इसको फिर नाम दिया गया, इसको बोला गया अंश। इसको हम क्या बोलते हैं? अंश बोलते हैं। अंश को बोलते हैं न्यूमरेटर। और जो ये क्यू वाला भाग है इसको बोलते हैं हर, और हर को बोलते हैं डिनोमिनेटर। कई बच्चों को ये लग रहा होगा कि सर इस पे तो क्वेश्चन नहीं आता होगा सीजीएल में, लेकिन मेरे दोस्तों इसी से ही बेस बनेगा और ये चीज बहुत जगह काम आने वाली है। और फ्रैक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कई बार आप कहते हो ना सर आपने एलसीएम कैसे ले लिया, कभी कभार आप कहते हो कि सर एक बटे चार और एक बटे सात का आपने अट्ठाईस कैसे मान लिया अपने आप इनकम। तो अभी उसकी एग्जिस्टिंग मैं आपको चीजें बता रहा हूं कि ऐसा क्यों करता हूं मैं और ऐसी क्या क्वालिटी है फ्रैक्शन के अंदर जो आपको आगे काम आने वाली है। तो इस बार थोड़ा सा तरीका देखिए आप। चलिए क्लियर है भाई, समझ में आ रही है कि ये अंश है और ये हर की बात है, और हर आपका डिनोमिनेटर कहलाता है, अंश आपका अंश कहलाता है, न्यूमरेटर कहलाता है। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई यहां तक? चलिए किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई? अभी अगर मैं आपसे बात कहना चाहूं कि फ्रैक्शन को बांटने वाले ये सोचते रह गए कि यार फ्रैक्शन को बांटें किस हिसाब से, ये तो बता दो भाई, फ्रैक्शन को बांटें किस हिसाब से। तो फ्रैक्शन को बांटा गया, एक आपकी प्रॉपर होती है, एक आपकी इंप्रॉपर होती है, एक आपकी प्रॉपर होती है, एक आपकी इंप्रॉपर होती है। जैसे कि अगर मैं प्रॉपर फ्रैक्शन को बात करूं तो प्रॉपर को हम बोलते हैं उचित भिन्न, और इंप्रॉपर की बात करूं तो इंप्रॉपर को बोलते हैं आप अनुचित भिन्न। पीछे वाले से क्या लेना देना सर उनका, और क्या पीछे वाले से क्या लेना देना। तो मैं ये कहता हूं जिन भी भिन्न का, दोबारा से सुनना, जिस भी भिन्न का न्यूमरेटर जो होगा डिनोमिनेटर से कम होगा, हाँ, या यूं कह सकता हूं कि अगर आप न्यूमरेटर की बात कर रहे हैं और आप डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं तो जिसका डिनोमिनेटर ज्यादा है न्यूमरेटर कम है, उन्हीं भिन्न को, या फिर जिन भिन्न का मान एक से कम है उन्हीं भिन्न को हम क्या बोलते हैं, उचित भिन्न बोलते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर जितनी भी ये तीन बटे पांच हो गया, दो बटे सात हो गया, पाँच बटे आठ हो गया, पाँच बटे सात हो गया, ये सारी की सारी जो भिन्न हैं ये आपकी उचित भिन्न में आती हैं, क्योंकि आपको समझ में आता होगा कि एक से कम होना चाहिए। एन अपॉन डी की वैल्यू एक से कम है, सारे का सारा एग्जिस्टेंस में अगर आप देखते होंगे एक से कम है। और अनुचित भिन्न में जो मान होता है एन अपॉन डी का जो मान होता है वो एक से ज्यादा होना चाहिए। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अभी मैंने लिखा भी था, आठ बटे सात हो गया, बारह बटे पाँच हो गया, तेरह बटे आठ हो गया, ये सारी की सारी अनुचित भिन्न हैं जिनका न्यूमरेटर होगा डिनोमिनेटर से ज्यादा और फ्रैक्शंस का वैल्यू होगा एक से ज्यादा। लिख लो फटाफट से, नोट कर लीजिए, आगे आगे चलेंगे फिर हम लोग। ठीक है बॉस, चलिए आप किसी भी भिन्न को इस तरह से भी लिख सकते हैं, जैसे कि दो बटे तीन है तो आप इसको ये भी लिख सकते हैं दो ऑब्लिक थ्री, इसका रिप्रेजेंटेशन ये भी हो सकता है, तो कोई बड़ी बात यहां नहीं है। तो प्रॉपर इम्प्रॉपर, अब बांटने वाले इसको कई तरह से और बांट देते हैं। कई बार fraction आपको देखने को मिलेगी कॉम्प्लेक्स fraction. अब सर ये कॉम्प्लेक्स fraction क्या चीज है समझना जरा। कॉम्प्लेक्स fraction को बोलते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैंने ले लिया दो बटे तीन डिवाइडेड बाई पांच बटे सात। अगर दो भिन्न इस तरह से आपकी लिखी जाए तो वह क्या कहलाती है मेरे दोस्तों, कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड लिख लीजिए, ज्यादा बेटर है, कंपाउंड fraction लिख लीजिए, कंपाउंड fraction कहते हैं इसको। दो बटे तीन बटे पांच बटे सात, ठीक है। इस तरह की जो भिन्न होती है वो कंपाउंड fraction कहलाती है। दो बटे तीन और पांच बटे सात को आपस में डिवाइड कर दिया तो ठीक है। चलिए इसके अलावा और भी फ्रैक्शंस होती हैं। कंपाउंड fraction के अलावा क्या होती है, एक आपकी मिक्स fraction होती है। कौन कौन मिक्स fraction के बारे में जानते हैं बता दो। मिक्स fraction को हम बोलते हैं मिश्रित भिन्न। मिक्स fraction को हम बोलते हैं मिश्रित भिन्न, इसी को हम बोलते हैं मिक्स fraction. किस तरह से इसका एग्जिस्टेंस होता है वो भी हम जानेंगे। देखिए मिश्रित भिन्न के बारे में देखिए, जैसे कि मैंने एग्जांपल ले लिया आपके लिए, वो था ना इंप्रॉपर fraction, एक सही एक बटे चार, दो सही पांच बटे आठ, तीन सही एक बटे चार, एक्सेट्रा। तो ये जो एग्जाम्पल है ये मिश्रित भिन्न के एग्जाम्पल हैं, मिक्स्ड fraction के एग्जाम्पल हैं। अंडरस्टैंड? ये जो एग्जाम्पल हैं ये मिश्रित भिन्न के एग्जाम्पल हैं जहां पर इस तरह की फ्रैक्शंस लिखे जाते हैं। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि जो मिश्रित भिन्न है मिश्रित भिन्न हमेशा इंप्रॉपर Fraction से बनेगी, इंप्रॉपर Fraction से बनेगी। यस या नो बताइए। मिश्रित भिन्न हमेशा अनुचित भिन्न से ही बनेगी। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। मिश्रित भिन्न या मिक्स Fraction जो है वो हमेशा इंप्रॉपर Fraction से ही बनेगी, क्योंकि इंप्रॉपर Fraction में ही न्यूमरेटर क्या होता है, डिनोमिनेटर से ज्यादा होता है। ये आपको मैंने अभी बताया भी था। यस या नो में जवाब देते जाइए। पूरा डिवाइड नहीं, मतलब डिनोमिनेटर न्यूमरेटर ज्यादा होगा, अल्टीमेटली ग्रेटर देन वन आएगा। आप देख लो ना, सारे ग्रेटर देन वन है। चार तिया बारह और तेरह बटे चार, आठ दूनी सोलह और पांच इक्कीस बटे आठ, चार एकम चार और पांच बटे चार, ऐसे। तो वो इंप्रॉपर ही तो हो गया, क्योंकि इंप्रॉपर की मीनिंग ही वही है कि ग्रेटर देन वन वाला कॉन्सेप्ट चलता है। अंडरस्टैंड my dear, एक बार थम्स अप करते जाइए और अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक और शेयर में कसर ना छोड़िएगा आप लोग। और फिर देखना तैयारी कितनी शानदार मैं करवाता हूं आप लोगों की। अच्छी बात है। कई बार आपसे बोला जाता है किसी भी, किसी भिन्न का, किसी भिन्न का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम समझते हो? व्युत्क्रम होता है रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? जैसे कि मैंने कोई एग्जांपल दे दिया आपको, दो बटे आठ, दो बटे सात दे दो, तो इसका मैं अगर इनवर्स पूछूं आपसे, इनवर्स प्रपोर्शन पूछूं या रेसिप्रोकल पूछूं तो सात बटे दो, तो आप उसको उल्टा कर देते हो ना, उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। कई बार ऐसा पूछा जाता है कि दो भिन्न मानिए, उन, दो एक भिन्न है, एक भिन्न है, उसका व्युत्क्रम को उस भिन्न के साथ जोड़ने पर ऐसा बन जाएगा। क्वेश्चन देखा है आपने? तो आप ये मत सोचिए कि वो किसी और चैप्टर का क्वेश्चन है, वो भिन्न का ही क्वेश्चन है। कई बार आपने क्वेश्चन देखा होगा कि अंश में एक की वृद्धि कर दूं, हर में दो घटा दूं तो परिणामी भिन्न ये बन जाती है, और अंश में एक की वृद्धि कर दूं, हर में भी एक घटा दूं तो परिणामी भिन्न ये बन जाती है, तो परिणामी भिन्न क्या होगी? किसका क्वेश्चन है वो? Fraction का क्वेश्चन है वो, लेकिन दिखाता कोई नहीं, बताता कोई नहीं। हाँ, अपन को लगता है यार वो तो ऐसे ही बन गए होंगे, कहीं से आ गए होंगे किसी चैप्टर से, नहीं, वो Fraction का ही क्वेश्चन है, लैंग्वेज का ही खेल है सारा का सारा। एग्जैक्टली। तो जो Fraction के एग्जिस्टिंग क्वेश्चन है वो हम डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए मैंने ये अलग से चैप्टर लिया है जिसमें मैं decimal fraction भी इंक्लूड करूंगा। इसमें जो बार वाला है ना, बार वाला एसएससी में बहुत पूछा गया है और पूछा जाएगा, मेंस में भी आ सकता है, तो हम छोड़ के नहीं चलेंगे कुछ भी। मेरे तो, मैंने तो प्रोबेबिलिटी भी इसमें डाला है पढ़ाने में, क्योंकि पूरा कोर्स होगा तो ढंग से करवाना मेरा काम है भाई। तो आप लोगों को मैं यही कहूंगा कि बस मन लगाकर पढ़ना, शेयर जरूर करना, ये आपका काम है, मेरा काम तो आपको पढ़ाना है। ठीक है भाई साहब, कोई दिक्कत है क्या? हाँ, वो जो केस चलता है तो होता ही है, जब अपना व्युत्क्रम हो रहा है तो व्युत्क्रम के हिसाब से हम काम कर रहे हैं। ठीक है, एक अगला Fraction होता है, आपने नाम सुना होगा कंटिन्यूड Fraction, कंटिन्यूड Fraction, इसको हम सतत बोलते हैं, कभी कभार इसको हम वो भी बोल देते हैं प्रपोर्शन वाला, वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन होता है। आप समझ रहे हो ना, what is the difference between continued fraction and continued proportion. ये सतत भिन्न की बात मैं कर रहा हूं, और इस पर भी पेपर में क्वेश्चन काफी सारे पूछे जाते हैं। आप दोनों का मतलब समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को? हाँ, दोनों का मतलब समझ में आ रहा है। कंटिन्यूड प्रपोर्शन अलग चीज होती है, कंटिन्यूड प्रपोर्शन नाम से आप अगर चीज सुन रहे हैं, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन यानी कि सतत समानुपात, ये एक अलग चीज है। सतत समानुपात ये एक अलग चीज है जिसमें हम अनुपात को बराबर करते हैं, जैसे कि ए अपॉन बी बराबर सी अपॉन डी, और ये भिन्न है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब इसको हम लंगड़ा भिन्न भी बोलते हैं, इसको हम लंगड़ा भिन्न भी बोलते हैं। आपने देखा होगा यार, वो अक्सर आता है जोड़ो और पलट दो, एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक प्लस ए, समझ गए क्या? एग्जाम्पल के तौर पर दो प्लस एक प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच, तो ये जो होते हैं सतत भिन्न होते हैं सारे, इस तरह के आते हैं पेपर में, ये आप जानते हो। बात समझ में आ रही है? तो इस तरह के जो को, को, जो कंटिन्यूड बनते हैं वो कंटिन्यूड Fraction में काम आते हैं आप लोगों के, ये कंटिन्यूड Fraction कहलाते हैं, ये कंटिन्यूड प्रपोर्शन कहलाता है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना आप, हो सकते हैं, मैं बोल रहा हूं इसलिए, ठीक है my dear, very good. अगला आता है, एक आता है like fraction. Like fraction, like मतलब मैं बताता हूं लाइक मतलब क्या होता है। हाँ, लाइक और अनलाइक, अब इन दोनों का भी देखो मतलब क्या है, समझ में आना चाहिए आपको, क्योंकि ये सब लैंग्वेज के तौर पर आपसे पूछे जाएंगे, परेशान भी कर सकते हैं। लाइक और अनलाइक क्या होते हैं? लाइक Fraction उन फ्रैक्शंस को कहते हैं, लाइक Fraction उन Fraction को कहते हैं, कोई बता सकता है? कोई बता सकता है आप में से? बोलिए। लाइक Fraction उन Fraction को कहते हैं जिनका हर समान हो, यानी कि जिनका डिनोमिनेटर जो हो वो समान हो। एग्जाम्पल के तौर पर दो बटे सात, तीन बटे सात, पांच बटे सात, आठ बटे सात, सॉरी हाँ, चार बटे सात, ये सारे के सारे जो हैं वो लाइक फ्रैक्शंस कहलाते हैं आपके। बिल्कुल लिख लीजिए, अच्छा, मैं एक एग्जांपल जनरल पूछना चाहता हूं आप लोगों से, आप जवाब देना कि fraction का कौन सा पार्ट ज्यादा सूटेबल है, प्रॉपर वाला या इम्प्रॉपर वाला? बताइए। Fraction का ज्यादा सूटेबल पार्ट क्या है? मतलब अगर हम fraction को कंसीडर करते हैं तो most suitable part of fraction, भिन्न का सबसे सही मान क्या होता है, प्रॉपर वाला या इंप्रॉपर वाला? प्रॉपर वाला। इंप्रॉपर वाला कभी भी हम एज ए fraction नहीं लेते हैं, क्योंकि इंप्रॉपर कहता है कि भाई आए मैं अपरिचित हूं, इंप्रॉपर fraction कहता है मैं अपरिचित हूं। अपरिचित मतलब समझ में आता है, एक मूवी देखी होगी आपने, एक्टर विक्रम है शायद उनका नाम, और उनमें दो पर्सनैलिटी होती हैं, तो सेम इंप्रॉपर fraction में भी ऐसा ही होता है ना, उसमें एक इंटीजर भी होता है। ऐसा कैसे कह रहे हो सर आप? अब समझना, देखो मैं जो चीज पढ़ा रहा हूं आपको वो डीप नॉलेज के साथ पढ़ा रहा हूं। जैसे कि मैंने कोई एग्जांपल लिखा यहां पर तेरह बटे तेरह बटे सात, तो मैं ये कह सकता हूं ना भाई सात एकम सात और छह बटे सात, तो यहां मैं एक कह दूंगा तो एक मेरा ये पूर्णांक ही तो होगा। तो जब मैं बात fraction की कर रहा हूं तो मैं पूर्णांक का क्या काम करूंगा भाई साहब? इसीलिए तो वहां जो अपन कहते हैं ना कि fraction का असली जो तत्व है वो कहां है, प्रॉपर fraction में है। तो इसलिए मैंने लाइक fraction में जो लिखे हैं वो सारे प्रॉपर fraction ही लिखे हैं। अनलाइक fraction कैसे हो सकते हैं? कुछ भी, कुछ भी। हाँ, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर पांच बटे आठ, तीन बटे सात, जिनका कोई आपस में रिलेशन ना हो, छह बटे सत्रह, ऐसे, तो ये अनलाइक fraction हो गए। नॉलेज होना जरूरी है, नॉलेज से ही आपका क्लैरिटी आती है दिमाग में। समझ में आ रही है बात? अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा, कृपया करके बताइए, पहले तो कृपया करके बताइए वो भी आप। चलिए, समझ में आ रहा नहीं आ रहा बता दो भाई। आइए अब अगले कॉन्सेप्ट पर चलते हैं। कोई हमारी तरह जताए तो बता देना, कोई हमारी तरह समझाए तो बता देना, पढ़ा तो आपको सारी दुनिया देगी, कोई हमारी तरह समझाए तो बता देना, देखना तुम। चलिए एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं चीजों को। मैं कन्वर्जन चाहता हूं improper fraction to mix fraction.
improper to mixed. जैसे कि मैं एग्जांपल दे रहा हूं, आठ बटे पांच, ये एक मेरी इंप्रॉपर Fraction है, you have to convert in mix fraction. Example दे रहा हूं सोलह बटे सात, you have to convert in improper fraction, mix fraction, माफ कीजिए। चलिए आइए अगली हेडिंग डाल लीजिएगा साथ के साथ, भिन्न का सामान्य रूप, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ Fraction, यानी कि किसी भी भिन्न का सामान्य रूप, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ Fraction क्या होता है। हाँ, अभी एक एक चीज ऐसी सीखोगे ना, मतलब मैं सच बता रहा हूं, लाइफ में अगर आप गणित पढ़ना चाहते हो ना तो तरीके से पढ़ना भाई, जैसे ही मैं बता रहा हूं ना, हाँ ये एक एक्चुअल तरीका है गणित पढ़ने का, जहां आपको कोई भी चीज लिख रहे हो ना तो आप उसके बारे में चार चीज बता सको। अरे यार ये कुछ लिखा हुआ है तो आप इसके बारे में बता सको, ये इंप्रॉपर Fraction है, मैं इसमें कन्वर्ट भी कर सकता हूं, मैं इसको बता भी सकता हूं कि ये पूर्णांक अलग है और Fraction पार्ट अलग है। तो आपको तभी सीखने को मिलता है किसी चीज से। तो पांच एकम पांच अगर हम कह सकते हैं और तीन बटे पांच हम कह सकते हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूं दिस इज माई पूर्णांक पार्ट, दिस इज माई पूर्णांक पार्ट और दिस इज माई Fraction पार्ट। हाँ या ना बोलिए। और ये Fraction पार्ट है और अभी इसी को ही मैं decimal Fraction में कन्वर्ट करूंगा, देखना भी चमत्कार आना आने बाकी है अभी तो, देखना आप, ठीक है। हाँ लेकिन यार आप शेयर जरूर करना दोस्तों Video को, तभी मजा आएगा मुझे भी। सात दूनी चौदह और दो बटे सात, तो क्या मैं कह सकता हूं दिस इज माई fraction, दिस इज माई पूर्णांक पार्ट। पूर्णांक पार्ट मतलब इंटीजर वाला भाग है और ये मेरा क्या है, Fraction वाला भाग है। और Fraction मैं कहता ही प्रॉपर Fraction को हूं। अगर आपसे बोल, कोई बोल रहा है ना कि आप पीवाईक्यू की फॉर्म में लिखिए, तो पीवाईक्यू के फॉर्म का मतलब ही प्रॉपर है। प्रॉपर मतलब उचित भिन्न, उचित भिन्न का मतलब, उचित भिन्न का मतलब कि जिसका अंश जो है वो हर से छोटा होना चाहिए। अंश का मतलब न्यूमरेटर और हर का मतलब डिनोमिनेटर। अब आते हैं भिन्न का सामान्य रूप। अगली हेडिंग आपने अपनी कॉपी में डाल देनी है और एक बार जोरदार तरीके से लाइक कर देना और मजा आ रहा है नहीं आ रहा ये बता देना भाई, आवश्यकता है इस चीज की और इसी को ही एंथुजियाज्म क्रिएट करना कहते हैं। चलिए एग्जाम्पल के तौर पर मैंने लिख दिया अठारह बटे चौबीस।
किसी भी भिन्न का सामान्य रूप कि मैं एक सिंपल डेफिनेशन आपसे पूछना चाहता हूं, बस मैं डेफिनेशन निकालना आता सबको है, लेकिन अगर मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपसे थ्योरेटिकल बेसिस पे क्वेश्चन पूछ लूं पेपर में यूपीएससी में कि what is the mean of simple fraction, या मैं पूछ लूं कि सिंपल फॉर्म ऑफ fraction का सही सही मतलब क्या है, तो वो सही मतलब समझाना होगा। ऑप्शन नंबर ए उचित भिन्न को कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी अनुचित भिन्न को कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी अंश व हर का एलसीएम से काटने पर, ऑप्शन नंबर डी अंश व हर के एचसीएफ से काटने पर। बताइए क्या होगा, इनमें से आप किसको चयन करेंगे, कौन से ऑप्शन को आप चूज करेंगे? ऑप्शन नंबर डी आसान है। अरे सर काट दो, किससे काट दो भाई, क्यों काट दो, कैसे निकालते हैं? मैं तो इसको यह भी लिख सकता हूं भाई नौ बटे नौ बटे बारह। क्या ये मेरी सिंपलेस्ट फॉर्म हो गई क्या? क्या ये मेरी सिंपलेस्ट फॉर्म हो गई क्या? नहीं हो गई। फिर तो मैं ये कहता हूं अंश व हर का एचसीएफ निकालो पहले, तो 18 और 24 का एचसीएफ कितना है, 6, 6 से काटो सर, तो 6 तिया 18 और 6 चौके 24, यही मेरी सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो अंश और हर के एचसीएफ से काटने पर जो आएगा वही आपकी भिन्न की सिंपलेस्ट फॉर्म या सामान्य रूप होगा ऑलवेज, क्योंकि आपका जो 6 है ना वो एचसीएफ है, देख लो आप चाहे, यानी कि एचसीएफ वो होता है जो इसमें भी एग्जिस्ट करता हो इसमें भी एग्जिस्ट करता हो। 3 आपका एचसीएफ नहीं है ना, 2 आपका एचसीएफ है, 6 आपका एचसीएफ है। अंडरस्टैंड my dear, clear हो रही है बात, समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अगली हेडिंग डाल लीजिए, हाँ अगली हेडिंग डाल लीजिए आप लोग, किसी भिन्न का समतुल्यांक करना, ये बहुत काम की चीज है। और ये वही समझ पाते हैं देखो जिनको पहले पता होता है कि आगे इसका क्या काम करवाएंगे सर, और उनके लिए बहुत ज्यादा ड्रीम चीजें हो जाती हैं ये जो सीख रहे होते हैं पहली बार कि यार ये क्या चीज है, फ्रैक्शन तो कोई इतना बताता नहीं है और इसका भी कोई काम होता है क्या। आप कहते हो ना सर कैलकुलेशन स्पीड, धीरे धीरे रे मना देखना क्या क्या होता है। किसी भी भिन्न का तुल्यांक मान, equivalent, equivalent fraction of a fraction है ना, equivalent fraction of a fraction. Sir ये क्या चीज है? अक्सर आपने देखा होगा ये काम मैं अक्सर करता हूं, जब भी मैं बोर्ड मास सॉल्व करता हूं, जब भी मैं कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करता हूं, तो मैं अक्सर ये काम करता ही करता हूं कि मैं इक्विवेलेंट फॉर्म में कन्वर्ट करता हूं। कई लोगों ने नोटिस किया होगा ये बात, कई लोग बार बार यही बोलते हैं कमेंट करके सर कैसे आया, कैसे आया, कैसे आया। आइए, जैसे कि मैंने बोला कि, अ, सात बटे, अम, सत्रह है और, अ, एक बटे एक सौ उन्नीस है और मुझे इसको ऐड करना है। क्या करवाओगे आप मेरे से? एलसीएम ले, एलसीएम दिलवाओगे ना कि यार एलसीएम ले लो सर, लेकिन मैं एलसीएम नहीं लेता हूं। मैं चाहता हूं कि यार मेरे को पता है कि अगर न्यूमरे डिनोमिनेटर अगर मैं हम बराबर कर लेना तो हम ज्यादा आसानी से कर पाएंगे, बड़ा होता है तो ज्यादा मुश्किल होती है। तो हम क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि इसको 119 बनाने के लिए 7 का गुणा कर दूं, तो दोनों तरफ जब मैं 7 का गुणा कर दूंगा ना, इसी को ही कहते हैं इसके इक्विवेलेंट बनाना। यानी कि किसी भी फ्रैक्शन को अगर इक्विवेलेंट बनाना चाहते हो तो ऊपर नीचे उस संख्या का गुणा कर दो जिससे आप बगल वाली संख्या के डिनोमिनेटर के बराबर बना सको, जिससे कि आपको हल करने में आसानी हो। तो अभी आप देख रहे हो उनचास और एक पचास बटे एक सौ उन्नीस लिख सकते हो आसानी से। बोलिए डियर, ये इक्विवेलेंट होता है। चलो सर आएगा कैसे, हमें बार बार करने से तो आएगी चीज। हाँ, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूं, एग्जाम्पल लेना चाहता हूं, पांच बटे बारह प्लस तीन बटे चार प्लस आठ बटे चौबीस। तो आपको मैंने ये लिख दिया। अब आप कहोगे अरे यार एलसीएम ले लो ना, इतना क्या कर रहे हो। मैंने कहा नहीं भाई, हाँ अभी नहीं, मैं ये चाहता हूं कि आप इक्विवेलेंट बनाएं। तो मैं कहता हूं यार 24 बना लेता हूं, तो इसमें 2 का गुणा करता हूं ऊपर नीचे, और आपको इस चीज की इतनी आदत हो जाएगी। हाँ बस इसमें 1 का गुणा कर दिया। ये मैं धीरे धीरे इसलिए सिखा रहा हूं क्योंकि इस चीज की इतनी आदत हो जाने वाली है आपको कि आप पता क्या करोगे, सीधा न्यूमरेटर जोड़ दोगे और आंसर आ जाएगा। देख लो कैसे, 10 18 28 और 8 36 बटे चौबीस।
अब इसका सिंपलेस्ट फॉर्म बारह दूनी बारह तिया छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, तीन बटे दो डेढ़ आ रहा है। कोई दिक्कत है क्या बताओ? तो इसको कहते हैं इक्विवेलेंट बनाना, कि आप न्यूमरेटर में उन चीजों का गुणा कर रहे हो जो कि तीनों बराबर हो जाएं। मेरी बात अगर समझ में आ रही है तो एक बार मुझे बता दो यार। अब जैसे मैं अगला एग्जांपल आपको देता हूं, आप लोग मुझे बनाना, ठीक है सर। छह बटे चौदह, ठीक है, छह बटे चौदह दे दिया और मैंने दे दिया आपको सात बटे हाँ नौ बटे अट्ठाईस, छह बटे चौदह, नौ बटे अट्ठाईस, और एक मैं आपको दे देता हूं इक्कीस बटे उनचास। आप तीनों को इक्वलेंट बनाओ, मैंने प्लस माइनस नहीं दिया, मुझे इक्वलेंट बनाना है। इसको भी इक्वलेंट बना के दिखाओ, इसको भी इक्वलेंट बनाकर दिखाओ, इसको भी इक्वलेंट बनाकर दिखाओ, तीनों को इक्वलेंट बनाकर दिखाओ कि मैं इसको इक्वलेंट Fraction में क्या लिख सकता हूं। चलिए, तो क्या मैं ये कह सकता हूं सर अगर आप इसको इक्वलेंट ले रहे हो तो देखिए उनचास उनचास सर ऐसी बात है, आपको पता है क्या करना पड़ेगा, छः बटे चौदह है ना, इसको उनचास बनाने के लिए आप इसको काट दीजिए तीन बटे सात, तो इसमें आप कर दीजिए सात का गुना और इसमें भी सात का गुना, तो ये आ रहा है सर इक्कीस बटे उनचास। और इसको इक्वलेंट बनाना है तो क्या करूंगा, अट्ठाईस, मेरे को तो एक सौ चालीस ही नजर आ रहा है, एक सौ चालीस भी कहाँ पार पड़ेगी अपनी यार, तो इसमें आप ऐसा करो सात का गुणा कर दो, सात का गुणा कर दिया। अब यहाँ मेरे पास क्या कमी है, यहाँ एक तो पहले दो डालना पड़ेगा आपको, चार ही डालना पड़ेगा, इधर भी चार से गुणा करना पड़ेगा, इधर भी चार से गुणा करना पड़ेगा, इधर भी चार से गुणा करना पड़ेगा। अब बराबर हो गए सारे, अब बराबर हो गए ना, हाँ ये कहानी है। तो ये सबसे सही चीज है अगर आप करना चाहते हैं तो, क्योंकि सारा खेल जो है ना ये वाला डिनोमिनेटर कर रहा है, क्योंकि ये कट नहीं रहा ना अपन का, और मैं तीनों का डिनोमिनेटर बराबर बनाना चाहता हूं तो उनचास इंटू चार वन नाइनटी सिक्स वाला बनेगा। ये कहानी है, ठीक है। सिंपलेस्ट फॉर्म में मत करो ना, अभी तो मैं केवल इक्विवेलेंट बनवा रहा हूं ना आपसे कि डिनोमिनेटर सेम करो, मुझे नहीं पता कैसे भी करो, तो वो आप कर रहे हो अभी, है ना। हाँ क्लियर है, समझ में आ गया? तो 196 वाला कंसेप्ट लगेगा यहाँ पर। ओके चलिए, तो ये इक्विवेलेंट करना आ गया आप लोगों को, काम आएगा, बहुत काम आएगा भाई, बहुत ज्यादा काम आने वाला है। चलिए अब हम बात करते हैं Multi multiplicative inverse of a fraction, मतलब किसी भी भिन्न का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। जैसे कि मैंने ले लिया ए अपॉन बी, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए, क्योंकि बराबर एक आना चाहिए। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल देता हूं, मैं आपसे बोलता हूं यार तीन बटे पांच का मुझे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताइए आप क्या होगा, तो आपका आंसर होगा पांच बटे तीन। क्यों? क्योंकि ऐसी भिन्न जिससे गुणा करने पर किसी भिन्न का मान एक हो जाए उसी को ही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बोलते हैं। ठीक है, मजा आ रहा है? प्लीज बताइए अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा? ये बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट है, पेपर में भर भर के आते हैं यार, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं हमेशा, और क्या, और पेपर में पूछ लिया जाता है। हाँ, इसको हिंदी में बोलते हैं गुणा का तत्समक। जैसे कि मैं बोल देता हूं पांच बटे ग्यारह का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, मुंबई इंडियन मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो आप क्या कहेंगे सर ग्यारह बटे पांच होगा। और अगर बुरा मत मानना, अगर यही प्रश्न पेपर में आ जाता है और बच्चे पढ़कर नहीं जाते हैं, फ्रैक्शन का पार्ट है, तो सत्तर परसेंट ही बच्चे करके आ पाएंगे, तीस परसेंट नहीं करके आ पाएंगे अगर नॉलेज नहीं है तो। रियलिटी है ये। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ फ्रैक्शन। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए। वीडियो को भैया शेयर कर देना, आज से स्टार्ट हुआ है ये बैच, है ना, जितने भी बच्चे हैं ये फ्री बैच है, लक्ष्य बैच है, जिसमें मैं पूरा कवर करने वाला हूँ। एक सौ पाँच दिन ये बैच चलने वाला है और इसमें हम पूरी गणित कवर करेंगे। जो बच्चे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं, बेधड़क होकर पढ़िए। ऐसा कंटेंट आप दुनिया भर के पेड कोर्स में नहीं पाएंगे, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तरीके से पढ़ाई करो, पूरा पढ़ाया जाएगा, पूरी प्रैक्टिस कराई जाएगी। और इस तरह से सेग्रीगेट करके कोई चैप्टर पढ़ाएगा भी नहीं आपको। जिस तरह से मैंने फ्रैक्शन को भी दो दिन दिए हैं ना, और फ्रैक्शन के भी मैं क्वेश्चन बताऊंगा भी कैसे कैसे क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, मैं दिखा भी देता हूं इस तरह के।
भिन्न का हर अंश से तीन अधिक है, दूसरी भिन्न का अंश पहली भिन्न के हर से चार बटे पांच है, दूसरी भिन्न अगर ये है तो पहली भिन्न क्या होगी। अब ये किसी चैप्टर का पार्ट नहीं है, सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है, पेपर में आता है, बच्चा करके नहीं आ पाता क्योंकि घूम जाते हैं ना, क्योंकि अलग से कोई पढ़ाएगा नहीं इनको आपको। लेकिन मैंने ये चैप्टर अलग से लिया क्योंकि आता है पेपर में, आजकल ये सब आ रहे हैं, सबसे छोटी सबसे बड़ी परिमेय कौन सी है, इनमें से सबसे बड़ी कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है, इसका तीन दो सौ का तीन बटे पांच, तीन सौ का क्या अंतर है। आसान है लेकिन आते हैं, क्या करें, कराएंगे सभी कराएंगे, चिंता मत करो। इसलिए पहले चीजों को देख लीजिए आप। देखिए हाँ ये भैया मल्टीप्लिकेशन एस एस, हाँ सब पीडीएफ दे देना, घर पर सॉल्व कर लूंगी। पीडीएफ, हर चीज की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम पर मिलेगी। आप में से कितने बच्चे टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं? मुझे नहीं लगता कितने जुड़े हुए हैं। एक दो बच्चे अगर जुड़ चुके हैं तो वो उन्हें बता दें कि भाई कैसे जुड़ना है, और जो बच्चे नहीं जुड़े हैं, ज़्यादातर मुझे लगता है जुड़े ही नहीं है, इसी वजह से आप ऐसा बोल रहे हैं, है ना। अब आते हैं अपन comparison. Comparison of a fraction, भिन्नों की तुलना करना। सर ये क्या चीज होती है? आपको अभी मैंने सिखाया ना कि लाइक लाइक होती हैं, अनलाइक होती हैं, इस तरह की फ्रैक्शंस होती हैं। अब ये बहुत आसान है, और क्या, जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूं एग्जांपल के तौर पर, मैं प्रॉपर पे ही बात कर रहा हूं, और अभी देखो अभी पूरी चीज बताऊंगा आज आपको मैं। सर एक प्रॉपर फ्रैक्शन मैं ले रहा हूं सारी, तीन बटे सात, चार बटे सात, पांच बटे सात, आठ बटे सात। तो ये तो पहली बात तो आप प्रॉपर प्रॉपर को कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि आप इसको कंपैरिजन करके कर क्या लेंगे, फ्रैक्शन ही नहीं है वो एक तरीके से देखा जाए तो दो बटे सात। तो अभी मैं पूछूंगा अगर ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है और ये चौथा है, तो इनमें सबसे बड़ा कौन? तो जब आपको मैं पहले ही बता चुका हूं कि अगर आपके जो हर होते हैं, हर अगर बराबर हैं, और अगर हर बराबर हैं तो ये कौन सी फ्रैक्शन है पहले तो बताओ। ये है लाइक फ्रैक्शन। ये कौन सी फ्रैक्शन है? ये है लाइक फ्रैक्शन, ये है लाइक फ्रैक्शन। और लाइक फ्रैक्शन क्यों है? क्योंकि इनका जो हर है वो सेम है। अगर हर सेम है तो जो अंश है वो क्या होगा? अंश जो सबसे बड़ा है वही आंसर है, उसके बाद चार, उसके बाद एक, उसके बाद सॉरी, तीन तीन दो तीन दो एक और चार, तीन दो और एक चार, तीन दो और एक चार, ये हो जाएगा भाई तीन दो और एक चार। एग्जाम्पल नौ बटे सत्रह, पांच बटे सत्रह, तीन बटे सत्रह और दो बटे सत्रह। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। कैसे? लाइक है ना, तो लाइक है तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो बड़ा, जिसका न्यूमरेटर छोटा वह छोटा, खत्म। ठीक है, तो खत्म काम। सबसे बड़ा कौन? एक सबसे बड़ा, उसके बाद दो, उसके बाद तीन, उसके बाद चार। अच्छा, बात यहां तक आ गई है। ये कौन सा क्रम है डियर? ये है बड़े से छोटा क्रम, ये है बड़े से छोटा। ये कौन सा क्रम है? ये है बड़े से छोटा। तो ऐसे क्रम को क्या बोलते हैं? राहुल। ठीक है, हाँ। और अगर छोटे से बड़ा हो तो, छोटे से बड़ा हो तो उसको बोलते हैं आरोही, असेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, हाँ, ठीक है, उसको बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर, उसको बोलते हैं राहुल। ठीक है, हम्म, समझ में आ गई ना बात? चलिए, हाँ, क्योंकि वो आरोही क्रम होता है या अवरोही क्रम होता है। अवरोही क्यों हो गया? क्योंकि ये पहले बड़ा सिंगर था और फिर ये लास्ट में पी पी कर छोटा सिंगर बन गया, और वो छोटी सिंगर थी और वो गा गा कर बड़ी सिंगर बन गई, तो इसीलिए उसको अवरोही बोला जाता, इसको आरोही बोला जाता है छोटे से बड़ा, और उसको अवरोही बोला जाता है बड़े से छोटा, डिसेंडिंग।
ठीक है, क्लियर है भाई, समझ गए? चलिए आइए, तो आपको ऐसे अरेंजमेंट आते हैं, तो ये वाला तो कर लिया होगा। अगर मान लीजिए कभी भी अनलाइक Fraction आ जाए, ये जो पीछे वाली Fraction थी वो कौन सी Fraction थी? ये तो लाइक Fraction थी जिन्हें हम भी लाइक करें और आप भी लाइक करें। अब अनलाइक Fraction आ जाए, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैंने बोल दिया तीन बटे पांच, मैंने बोल दिया दो बटे सात, मैंने बोल दिया आठ बटे नौ, मैंने बोल दिया पांच बटे छह। मैं चाहता हूं कि आप इनको कंपैरिजन करके बताएं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। अब मेरे पास कितने मेथड हैं वो मैं मेथड बता देता हूं आपको। मेरे पास एक क्रॉस मेथड है जिसके थ्रू भी मैं इसे कर सकता हूं। दूसरा मेथड परसेंटेज बेस्ड वाला है। तीसरा मेथड एलसीएम मेथड है। तो तीन मेथड से आप इसको कर सकते हो। हम्म तीन मेथड से आप इसको कर सकते हो। एक चौथा और लगा लेता हूं, एक अजम्पशन मेथड भी मेरे पास है। अजम्पशन मेथड क्यों कहता हूं मैं, क्योंकि आप कई बार अजम्पशन भी कर सकते हो। अगर बड़ी बड़ी अगर Fraction आ जाए ना तो आप अजम्पशन भी लगा सकते हो। तो अब हम कौन सा मेथड चूज करेंगे, हम चारों से करेंगे इस तरह के प्रश्न पहले तो, फिर धीरे धीरे हम पहचानेंगे कि यार इसके लिए कौन सा सही है, इसके लिए कौन सा सही है। ठीक है भाई, चलिए तो अब आइए मुद्दे की बात पर आते हैं। सबसे पहले आते हैं क्रॉस मेथड। क्रॉस मेथड हमें क्या देता है? देखो सर, क्रॉस मेथड की खास बात यह है कि दो भिन्न को तुलना करने के लिए अच्छा है। मतलब अगर आप क्रॉस मेथड लगा रहे हो ना, तो अगर कोई दो भिन्न आपस में तुलना करनी है ना तो अच्छा है, इसमें कोई बुराई नहीं है। जैसे कि मैं पूछूं यार पहली दूसरी में से कौन बड़ी, तो आप बगल में साइड में देखिएगा बिहाइंड द सीन में कि तीन बटे सात, तीन बटे पांच और दो बटे सात में से कौन बड़ा, तो सात या इक्कीस, पांच दूनी दस, तो पहली वाली बड़ी आ रही है दूसरी से। अगर मैं जो जीत गया भाई, मुझे मान लो सबसे बड़ा निकालना है, तो मैं पहली वाली को तीसरी वाली से कंपैरिजन करता हूं आठ बटे नौ से, तो कौन बड़ा, तो नौ तिया सत्ताईस और आठ पंजे चालीस, तो सर चालीस यानी कि ये तीसरा वाला बड़ा, तो पहले वाले और तीसरी की लड़ाई कराई तो ये जीत गया। अब तीसरे वाला किससे जाएगा, अंतिम चौथे वाले से, तो आठ छिंग अड़तालीस, नौ पड़म पैंतालीस, तो कौन जीता है, ये वाला, तीसरा वाला इज द विनर. तो जो लास्ट की प्रतियोगिता जीता ना आपस में कंपैरिजन कराने के बाद में, वही सबसे बड़ा होगा। तो आप दो भिन्नों की तुलना करने के लिए अच्छा है या फिर सबसे बड़ा निकालना है हो, लार्जेस्ट निकालना हो, भाई चार भिन्न दे रखी हो आपको, उसमें से केवल लार्जेस्ट निकालना हो तो भी आप काम में ले सकते हो, या फिर मैं कहूं स्मॉलेस्ट निकालना हो तो भी आप काम में ले सकते हो। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? मैं तो हर चीज आपको बताकर चल रहा हूं कि कौन सा मेथड कब काम आता है। तो आप लोगों को सर क्या हमेशा आपको क्या सारे आने चाहिए? जी बिल्कुल, आपको सब कुछ आना चाहिए, तब जाके आप ये कह सकते हैं कि आ जाओ कोई भी क्वेश्चन। क्योंकि पेपर में ये बताकर नहीं बताएगा पेपर कि भाई मैं तो आज क्रॉस मेथड पे क्वेश्चन देने वाला हूं, ये नहीं बताएगा कि यार एलसीएम या डिफरेंस मेथड से आसानी से आ जाएगा, वो ये नहीं बताएगा कि यार परसेंटेज बेस वाले क्वेश्चन दे रहा हूं। वो आपको सोचना पड़ेगा प्रश्न की स्ट्रक्चर को देखकर। समझ में आ रही है मेरी बात? एग्री करते हो आप सब लोग? हाँ या ना? और मजा आ रहा है नहीं आ रहा, कुछ पता ही नहीं चल रहा। अरे आनंद आ रहा है नहीं आ रहा पढ़ने में, वो वो जरूर बताना भाई, है ना? ठीक है, चलिए तो मैं ये कहता हूं चलो ठीक है सर, अब मान के बात हम सबसे बड़ा कौन, तो अगर मैं लार्जेस्ट निकालता हूं इसमें तो सबसे बड़ा निकालने के लिए मेरे को आ रहा है आठ बटे नौ, और सबसे छोटा अगर मैं निकाल रहा हूं तो सबसे छोटे के लिए क्या करेंगे, फिर से लड़ाई करवाना शुरू करता हूं। आप सबसे छोटे के लिए देखो लड़ाई करवाओ, आप सभी लोग लड़ाई करवाओ। चलो पहले किस किस में, पहले इन दोनों में। अब बिना पेन चलाए करेंगे, सात तिया इक्कीस, पांच दूनी दस। तो अब जब सबसे छोटा निकालना है ना तो हारने वाले पर बोली लगाओ, सात तिया इक्कीस पांच, तो ये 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 वाला हार के आ रहा है। फिर इससे लड़ेगा तो अठारह और छप्पन, ये फिर हारा हुआ है। फिर इससे लड़ेगा छह दूनी बारह और पैंतीस, तो ये हारा हुआ दो बटे सात ही है, तो दो बटे सात सबसे छोटा हो गया। एग्री? बात समझ में आ गई क्या? क्या क्रॉस मेथड आपको क्लियर है? नहीं भी क्लियर है तो टेंशन मत लेना भाई, क्योंकि मैं तो हर चीज समझाने वाला हूं। हाँ, क्योंकि आपको मैं एक मेथड के थ्रू नहीं ले जा सकता ना पेपर में, फंस गए तो फिर और फंस जाते हैं, और ऐसा ही हो रहा है। छोटा छोटा पढ़ के नहीं निकाल सकते आप, जिसको कहते हैं ना कि सर क्लियर करना है मेरे को, तो आपको क्लैरिटी होनी चाहिए, और ये कंसेप्ट की क्लैरिटी अगर आपके अंदर होगी तब आप एग्जाम क्रैक कर पाओगे, ये मैं भी गारंटी लेता हूं। अगर नहीं होगी तो ना ही कर पाओगे आप, क्योंकि चीजें जब तक पता नहीं हो ना तब तक मजा भी करने में भी नहीं आता है भाई साहब। हाँ चलिए सर, डिफरेंस से नहीं होगा, फिर वही वाली बात कर रहे हैं विक्की, ये तो सबसे होगा, एग्जाम्पल ही ऐसा लिया है मैंने, लेकिन कई क्वेश्चन हो सकते हैं जो डिफरेंस से ना हो, तो उसलिए मैं बता रहा हूं, है ना। अब परसेंटेज बेस्ड, परसेंटेज बेस्ड में क्या कह सकता हूं, दूसरा मेथड, मेथड नंबर सेकंड, इसमें आप सब कुछ निकाल सकते हो। जैसे कि देखो ये साठ परसेंट है, ये मुझे पता है, अब परसेंटेज आएगा तो आप कर पाओगे इसे, तो अट्ठाईस पॉइंट छप्पन परसेंट है, तो जो परसेंटेज जिसका अच्छा होता है वो कर ही लेता है वैसे भी। ये अट्ठासी परसेंट है, अट्ठासी पॉइंट अट्ठासी, और ये तिरासी पॉइंट तिरासी। अब सबसे बड़ा कौन है? सबसे बड़ा देखो तीसरा हो गया, उसके बाद में कौन आ रहा है? चौथा आ रहा है, उसके बाद में पहला और उसके बाद में दूसरा, तीसरा चौथा पहला दूसरा। मेथड नंबर सेकंड परसेंटेज के थ्रू। अब जिसको परसेंटेज आता होगा वो कर लेगा, ठीक है। अब मेथड नंबर तीसरा, मेथड नंबर तीसरा क्या है भाई? इनका डिफरेंस भी आप ले लो, तीन बटे पांच। इसमें क्या करना पड़ता है वो पहले ध्यान से सुनना आप, है ना, क्योंकि ज्यादा अगर वो करोगे तो समझ में नहीं आ पाएगा, फिर दिक्कत आएगी। देखो सबसे पहले आप इनका अंतर निकालो, अंतर कितना आ रहा है? एक आ रहा है। इसका अंतर कितना आ रहा है? पांच आ रहा है। इसका अंतर कितना आ रहा है? एक आ रहा है। इसका अंतर कितना आ रहा है? एक आ रहा है। आ रहा है नहीं आ रहा भाई? बताओ, सभी को बताओ, अंतर आ रहा है नहीं आ रहा? तो आपको मन में एक एक ऐसा मान के बताइए कुछ मुझको संख्या जो एक से भी चला जाए, पांच से भी चला जाए, एक से भी चला जाए, एक से भी चला जाए, तो वो पांच ही तो होगी। तो आपको सभी को पांच बनाना है, तो क्या करोगे पांच बनाने के लिए? इसमें पांच का गुणा, तो न्यूमरेटर में पांच का गुणा यानी कि पंद्रह। अब ये तो पांच पहले से ही है यानी कि दो, पांच चालीस, पांच से गुणा पच्चीस, तो सबसे बड़ा कौन? सबसे बड़ा तीसरा, उसके बाद चौथा, उसके बाद पहला, उसके बाद दूसरा। सही है भाई? सही है तरीका? नहीं आया समझ में? कोई टेंशन मत लो। हाँ सर दो होगा सर, तीन बटे पांच। ओ माफी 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 भाई साहब, गड़बड़ तो नहीं कर दी फिर मैंने? अंतर ज्यादा नहीं होगा, दस ले लो चलो। दस क्या, इसमें किसका गुणा करना पड़ेगा फिर? पांच का गुणा करना पड़ेगा, इसमें दो का गुणा करना पड़ेगा। पांच का गुणा करूंगा तो पंद्रह, दो का गुणा करूंगा तो चार, फिर भी क्या कर लेगा ये। और दस का गुणा करूंगा तो अस्सी और पचास, तो भी आंसर यही आने वाला है। ठीक है माय डियर, समझ में आ रहा है? तो ये डिफरेंस मेथड है। चलिए अब हम बात करते हैं आगे। अजम्पशन, अजम्पशन की जरूरत है नहीं यहाँ, कोई बड़ा बड़ा डेटा होता है ना तो अजम्पशन लगाएं, वरना क्यों लगाएं, समझ रहे हो मेरी बात? चलिए अब आते हैं, एक आध एग्जांपल और हो जाए। तैयार हैं आप सभी? बोलिए भैया कितने लोग तैयार हैं? और फिर खुद पहचानना आप कौन से मेथड से लगाया, ठीक है। चलिए बताइए, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, कौन सा मेथड बेस्ट लगेगा? हाँ प्रेमराज जी, अरे ध्यान दो यार सामने यार। चलिए डिफरेंस मेथड ले लो, एलसीएम मेथड जिसको मैंने बोला अभी, दो, यहां आया कितना चार, यहां आया कितना चार और यहां आया कितना दो। अब आपको पता है कि एलसीएम चार आ जाएगा। अब इसमें ऐसा क्या गुणा करूं कि चार बन जाए, तो दो का गुणा करना पड़ेगा, तो सात दूनी चौदह, यहां तो पहले से ही चार है एलसीएम, तो उन्नीस एकम उन्नीस, यहां पर भी चार है यानी कि पच्चीस एकम पच्चीस, यहां पर दो का गुणा करना पड़ेगा तो ऊपर केवल न्यूमरेटर में करना है, तो सबसे बड़ा कौन, चार, उसके बाद तीन, उसके बाद दो, उसके बाद एक, चार तीन दो एक। आया भाई? एक और एग्जांपल करोगे? हाँ या ना में जवाब दो। हाँ, और ये ऐसा नहीं है कि केवल सारे इससे बन जाएंगे, ऐसा नहीं है, लेकिन अपने अपने मेथड की अपनी अपनी क्वालिटी होती है, है ना, इसलिए बता रहा हूं। जैसे कि मैंने बोल दिया आपको सोलह बटे तेईस, बताइए ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है और ये चौथा है। ऑर्डर बताइए, ऑर्डर। सर जब न्यूमरेटर ज्यादा हो, अंतर तो अंतर निकाल रहे हैं ना, अब ज्यादा हो चाहे कम हो। अब देखो ये दिया है मैंने क्वेश्चन, क्या आया भाई, आ गया? अब देखो यहां दिमाग लगाने वाला खेल, यहां आ रहा है सात, यहां आ रहा है तीन पॉइंट पांच, यहां आ रहा है दो, यहां आ रहा है सात। एलसीएम क्या ले लूं सर? आप चौदह ले लो, चौदह। अब चौदह बनाने के लिए दो का गुणा करना पड़ेगा तो सोलह दूनी बत्तीस, चौदह ले लूंगा तो तीन पॉइंट पांच का कितना हो जाएगा चार, अठारह चौके बहत्तर, चौदह ले लूंगा तो नौ सात से गुणा करना पड़ेगा उन्नीस गुणा सात, और चौदह ले लूंगा तो दो से गुणा करना पड़ेगा तेरह दूनी छब्बीस। तो सबसे बड़ा कौन? तीन, उसके बाद कौन? दो, उसके बाद कौन? एक, उसके बाद कौन? चार। मेरे दोस्तों कैसा लगा जल्दी से मुझे बताइए। तीन दो एक चार, क्लियर है भाई? मजा आया नहीं आया सेशन में जल्दी से बताइए। पूरा का पूरा सेशन कैसा लगा आप लोगों को बताइए फटाफट से। साथ के साथ ये क्वेश्चंस भी मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, कल करेंगे। कल आते ही अपन क्या पढ़ेंगे, पहले decimal fraction पढ़ने वाले हैं, शांत अशांत वाला, ठीक है, कैसे कन्वर्जन करना है। फिर उसके बाद इन क्वेश्चंस पर हम आएंगे और इन क्वेश्चंस को करना सीखेंगे, ठीक है। फ्रैक्शन दो दिन चलेगा आपका, पूरा टाइम टेबल मैंने बना रखा है एक सौ पांच दिन का। जो बच्चा रेगुलर पढ़ रहा है उसको फिर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फ्रैक्शन पांच दिन, simplification, average, ratio, age, partnership, ये सारे चैप्टर्स होंगे। अब आपको बस अपना क्या करना है, पेशेंस रख के पढ़ाई करनी है। जो बच्चा रेगुलर पढ़ सकता है वो सिलेक्शन भी ले सकता है और वो इसी क्लास से लेगा, और कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसा कहता हूं वैसा करो। इतने क्वालिटी क्वेश्चंस होंगे कि आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ जो कहता हूं उसकी प्रैक्टिस करनी है, जैसा करवा रहा हूं वो करना है, फिर आप अपना रिजल्ट अपने आप लिख पाएंगे। कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मेरे कहने से मानो तो बात है। मानोगे कब? जब पेपर नजदीक होगा, उस टाइम वक्त निकल चुका होगा। और अगर आप अभी से ठान के बैठ रहे हो, मैं कह रहा हूं अगर आप अपने आप को रिलैक्स करना चाहते हो ना, आज रिलैक्स करना चाहते हो पेपर के लिए, तो आज जितनी भी चीजें आप कर रहे थे या जितनी भी चीजों से आप लगाव रखते हो, एक तरफ साइड में रखो, मैथ के लिए सिंगल सोर्स फॉलो करो। अगर आपने ये काम कर लिया यहां मैं करा रहा हूं चैप्टर वाइज प्रैक्टिस, रात को आठ बजे कैच द मैथ ले, रेगुलर रेगुलर लेना है हर किसी को। और साढ़े बारह बजे अभी चैप्टर वाइज भी चल रहा है। तो ये लक्ष्य बैच आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री है। ग्यारह बजे wifistudy पर अभी चल ही रहा है, साथ के साथ सीटीएम रात को आठ बजे चलता है। Link Telegram math by Sahil sir पर मिल जाएगी, वहीं पर ही पीडीएफ मिलेगी, तो लिंक भी मिल जाएगी आपको। रेगुलर पढ़ो। पीवाईक्यू चल रहे हैं साढ़े बारह, ये भी चैप्टर वाइज चल रहे हैं पीवाईक्यू, और मिक्स प्रैक्टिस आठ बजे चल रही है, करना पड़ेगा। साथ के साथ में जो बच्चा मेरे साथ प्रमाण बैच में जुड़ना चाहता है या मेरे फाउंडेशन बैच में जुड़ना चाहता है, जो वास्तव में मेरे को जानता है, क्वालिटी कंटेंट की वैल्यू समझता है, उसके लिए छह सौ अड़तालीस रुपए का बैच है प्रमाण बैच, ट्वेंटी परसेंट का ऑफ केवल आज और कल है। SAHIL10 लगाकर कैसे जुड़ना है मैं बता देता हूं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके लॉग इन वॉग इन कर लोगे तो SSC math by Sahil Khandelwal, ये मेरा नाम है और ये मेरा गोल है, और इसी के अंदर मेरी प्रैक्टिस बैच चलते हैं रेगुलर। सुबह नौ बजे क्लास होती है, SAHIL10 एज ए कोड लगाकर आपको मेरे प्रैक्टिस बैच में जुड़ना है। साथ के साथ अगर आप फ्री प्रैक्टिस बैच में जुड़ना चाह रहे हो सीटीएम में, सीटीएम ये रहा, तो इसमें भी आपसे कोई कोड पूछे तो SAHIL10 लगा देना। और अनअकैडमी पर कहीं भी जुड़ो आप, SAHIL10 आपको पूरी फुल एंट्री है, भाई का कोड है भाई। चलिए चलिए, साथ के साथ ये सीधे क्लियर हो गई। और फाउंडेशन पढ़ना चाहते हो उसका भी मौका है, क्योंकि बीस परसेंट यहां भी मिल रहा है रिपब्लिक डे के ऑफर पर। वहां पर एसएससी नॉन टेक्निकल वाले में Subscription लेना है, एसएससी नॉन टेक्निकल और रेलवे एग्जाम्स, इस वाली कैटेगरी में जाकर Subscription लेना है और SAHIL10 लगा देना है। और सभी विद्यार्थी जो इस चीज का इंतजार कर रहे थे कि सर कोर्स कब पढ़ाएंगे, उनको कैसा लगा पढ़कर, क्योंकि वही बच्चे जो बच्चे इंतजार करते हैं उन्हीं के लिए शानदार चीज आपके सामने रखी गई है। और प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप शेयर जरूर करेंगे, इतना मैं चाहता हूं। तो take care, all the best, love you all, bye bye. आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ अनअकैडमी। आज हम फ्रैक्शन का पार्ट टू कवर करने वाले हैं, तो सभी विद्यार्थी मेरे साथ फटाफट से जुड़ जाइए। चीजों को बेहतरीन तरीके से सीखने का वक्त आ चुका है। आइएगा लक्ष्य बैच की शुरुआत करते हैं। आज है अपना फ्रैक्शन का डे पार्ट टू, है ना। अभी केवल अभी फ्रैक्शन ही हुआ है, मंडे से Simplification भी शुरू हो जाएगा। तो मैं चाहूंगा कि एक बार आप वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों तक। SAHIL10 लगाकर आज अंतिम दिन है, आज लास्ट डे है ट्वेंटी परसेंट ऑफर पाने का अनअकैडमी पर। आप मेरे साथ प्रमाण बैच में जुड़ेंगे तो भी छह सौ अड़तालीस का मिलेगा, लेकिन ये अभी अभी के लिए है, आज आज के लिए केवल, क्योंकि आज अट्ठाईस तारीख है और आज बीस परसेंट का ऑफ का लास्ट डे है। ठीक है, फायदा उठाइए। सीएचएसएल का साढ़े बारह बजे मैं आपको टॉपिक वाइज पीवाईक्यू करा रहा हूं, तो जो बच्चा टॉपिक वाइज पीवाईक्यू कवर कर रहा है मेरे साथ, वो सीएचएसएल कि जरूर करे, उसमें सब कुछ कवर हो रहा है, बहुत अच्छे तरह से चल रहे हैं। आज प्रॉफिट लॉस एंड हो जाएगा, फिर मंडे से नंबर सिस्टम वहां शुरू हो जाएगा पीवाईक्यू के तौर पर। यहां हर चैप्टर होगा। रात को आठ बजे मॉक टेस्ट कौन कौन लगा रहा है? अगर आप रात को आठ बजे मॉक टेस्ट लगा रहे हो, मतलब सबको लगाना ही है, अगर कोई बहाना मेरे को नहीं चाहिए, सब सब बच्चों को रात को आठ बजे लाइव आना है। लिंक टेलीग्राम पर डाल दिया जाता है आप लोगों के लिए, आप रेगुलर बस आप रात को आठ बजे मॉक टेस्ट लगाइए। CTM catch the math popular session है, बहुत अच्छा चलेगा, लगाइए, रेगुलर लगाइए, ठीक है। चलिए, लक्ष्य बैच आपको पता है wifistudy पर ग्यारह बजे चलता है, फ्री बैच है, और आप इसे शेयर करें अपने दोस्तों तक, जरूर करें, बड़ा मजा आएगा पढ़ने में, क्योंकि पूरी प्लानिंग के साथ हम पढ़ाने वाले हैं। फ्रैक्शन आज हम खत्म कर देंगे, फिर पांच पांच दिन Simplification चलेगा, मंडे से Simplification चलेगा पांच दिन, है ना। चलिए, और ये सारे चैप्टर्स हमको बता रखे हैं आपको मैंने। चलिए अब स्टार्ट करते हैं फ्रैक्शन के जो अगली हेडिंग है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं कि दो भिन्नों को अगर सॉल्व करना हो तो कैसे किया जाएगा। ए प्लस बी और सी प्लस डी को अगर जोड़ना है तो आप इसको कैसे लिखोगे? आप इसको लिखोगे ए डी प्लस का बी सी और नीचे कितना आ गया, बी डी आ गया। सही बात है ना। जैसे कि मैंने लिख दिया तीन बटे पांच प्लस चार बटे तीन, तो आप इसको सॉल्व करने पर कैसे सॉल्व करोगे? तीन तिया नौ, पांच चौके बीस, उनतीस बटे पंद्रह। कोई दिक्कत आ रही है क्या? कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। इसमें क्या करना होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है, बीच में जो चिन्ह है वो बीच में आ जाता है और नीचे दोनों का गुणनफल आ जाता है। जैसे कि मैंने लिख दिया सात बटे अठारह माइनस एक बटे तीन, बताओ क्या होगा। तो देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है, सात तिया इक्कीस, अठारह एकम अठारह, इक्कीस में से अठारह गया तो तीन बटे चौवन, यानी कि ये एक तरीके से एक बटे अठारह आ गया। कोई दिक्कत है क्या बताओ? किसी को कोई समस्या तो नहीं है? आराम से बताते जाइए, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर मैं आगे आपको बोलता हूं कि सात बटे तेरह प्लस एक बटे तीन क्या होगा बताओ? तो सात तिया इक्कीस, तेरह एकम तेरह, इक्कीस प्लस का तेरह बटे तेरह तिया उनतालीस। सॉल्व करने का तरीका सबको आना चाहिए, क्योंकि यही गणित की सबसे बड़ा आ, तरीका है सॉल्व करने का, सबसे आसान तरीका आपको ये सब फ्रैक्शन को सॉल्व करना आना चाहिए। जोड़ लीजिए, गुणा कर लीजिए, भाग कर लीजिए, वो सब मैं सिखाने वाला हूं आप लोगों को। आगे मैं अगर बात करना चाहता हूं, मैंने बोल दिया एक बटे दो का गुणा अगर मैं तीन बटे दो से कर रहा हूं तो ये कितना हो जाएगा? आपको पता है अंश अंश से गुणा होता है, हर हर से गुणा होता है, यानी कि ये हो जाएगा तीन बटे चार। अगर मैं आपको बोल देता हूं एक बटे आठ बटे एक बटे दो, तो अगर मैं इसको बोलूंगा तो इसका मान आप डायरेक्टली सोचो, क्योंकि पेपर में इस तरह की कठिनाई आपको कई बार आने वाली है, कई बार आएगी और अलग अलग जगह पर देखने को मिलेगी इस तरह की कठिनाई। तो इसका क्या मतलब होगा एक बटे आठ और एक बटे दो का? तो एक बटे आठ लिख दिया, फिर मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि जो ये डिवाइड है ना ये उल्टा हो जाएगा, मल्टीप्लाई दो बटे एक।
हालांकि अभी जो डिवीजन वाली चीज है वो बोर्ड मास में मैं सिखाऊंगा Simplification में, लेकिन फ्रैक्शन के डिवाइड करना मैं बता रहा हूं आपको। जैसे कि कल को मैंने आपको बोल दिया कि एक सात बटे उन्नीस डिवाइडेड बाई अड़तीस बटे चालीस, अब मुझे बताइए क्या होगा, बोल दिया मैंने आपको, तो आप ये देखेंगे सर सात बटे उन्नीस आएगा, तो एक्साइटमेंट में गलती करने की कोशिश मत करना, चालीस बटे अड़तीस होगा, ऐसे होगा। हाँ, तो जल्दबाजी में गलती कर देते हैं कई बच्चे, अब देखो कर रहे हैं, देखो उनको लग रहा है कि उन्नीस से कट जाएगा। अरे भाई क्यों कटेगा, क्यों कटेगा? आप तो नियम का पालन करो ना। हमें लगता है ऐसा यार उन्नीस से कट जाएगा, क्यों कटेगा, वो आएगा आंसर। बात समझ में आ रही है? आ रही है नहीं आ रही है बताओ। यानी कि ये हो जाएगा सर एक सौ चालीस बटे तीन सौ इकसठ हो जाएगा। तो हमारा क्या दिमाग चाहता है कि हम फटाफट से सॉल्व कर लें, लेकिन जो नियम है उस नियम का पालन अवश्य करें, वरना गड़बड़ हो जाएगी भैया। ठीक है my dear, चलिए अब मैं आगे चलता हूं। ये हमने फ्रैक्शन को सॉल्व करना सीखा, अब मैं बात करता हूं decimal fraction की। फिर हम आज क्वेश्चन भी करने वाले हैं फ्रैक्शन बेस्ड, मजा आ जाएगा आपको। बस सेशन को लाइक शेयर कर दीजिए और बहुत बेहतरीन तरीके से चीजें सीख रहे हैं आप लोग। दशमलव एवं भिन्न, देखो दशमलव एवं भिन्न, इन सब चीजों पर चर्चा करेंगे, ठीक है। अब आपको पता है दशमलव भिन्न में अगर मैं बोल देता हूं चार बटे दस, तो ये क्या है, पॉइंट चार है। मैं बोल देता हूं तीन बटे पांच, ये कितना है, पॉइंट छह है। मैं बोल देता हूं सात बटे नौ, ये पॉइंट सात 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 ऐसे है। बोलो गलत कह रहा हूं क्या मैं? सही कह रहे हैं। मैंने बोल दिया भैया आठ बटे पंद्रह, ये लिख दिया मैंने। इसको भी दशमलव में बदल लो तो पंद्रह पांच पचहत्तर बचे पांच, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, ऐसे लिख देंगे। आठ बटे पंद्रह है, है ना, पंद्रह पाँच पचहत्तर बचे पाँच, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, ऐसे लिख दिया। तो ये जितनी भी चीजें हैं ये ये सारे क्या हैं, इनको कहते हैं डेसिमल भिन्न, दशमलव फ्रैक्शन, यानी कि decimal fraction इनको बोलते हैं, जिनको हम डेसिमल में बदल देते हैं, पॉइंटों में बदल देते हैं। अब आप ये देख रहे होंगे ये तो शांत है, शांत का मतलब किस किस को समझ में आता है? ये भी शांत है, ये भैया अशांत है।
ये भी भैया अशांत है। फर्क क्या है इन सब में, पहचानेंगे कैसे? और अगर मैं किसी ऐसी ऐसे को देख के बताना चाहूं कि यार ये शांत दशमलव है या अशांत दशमलव, मैं कैसे पहचानूंगा? किसी के पास कोई जवाब है? हाँ देखो, अगर आपका जो fraction है, जो जो भिन्न है या दशमलव भिन्न है, वो अगर रुक जा रहा है, चालू हुआ रुक गया, मतलब बस सॉल्व हो गया पूरा, पॉइंट छह रुक गया, लेकिन ये चलता जा रहा है, ये चलता जा रहा है, ये चलता जा रहा है, ये भी चलता जा रहा है, आगे तक चलता चला जाएगा, ये अशांत हो गया, शांत हो गया, पहली पहचान तो ये हो गई। लेकिन ये कोई एक पर्टिकुलर पहचान नहीं है ना, हमें अगर जनरल पहचानना पड़े तो हम कैसे पहचानेंगे? मैं बताता हूं। अगर इसको इंग्लिश में बात करूं तो इंग्लिश में इनको बोलते हैं टर्मिनेटिंग, इनको बोलते हैं टर्मिनेटिंग, इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। ठीक है, टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग इस तरह के बोले जाते हैं। हाँ, अब ये टर्मिनेटिंग है, लेकिन एक चीज और भी आती है, क्या क्या ये रिपीटिंग भी है? क्या रिपीटिंग भी है? बोलो हाँ या ना। क्या ये रिपीटिंग भी है? रिपीटिंग मतलब होता है रिकरिंग भी इसको हम बोल सकते हैं। रिकरिंग का मैं हिंदी अर्थ बताता हूं आपको। रिकरिंग का मतलब होता है आवर्ती। अब बात को समझना दोस्तों, point seven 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 ऐसे चलता चला जाएगा, point five three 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 ऐसे चलता चलता चला जाएगा। जी बिल्कुल सही बात है, आप बिल्कुल सही बोले हैं कि सर ये अशांत तो हैं ही, साथ के साथ ये क्या है, रिकरिंग भी हैं, रिकरिंग भी हैं, आवर्ती भी तो हैं, रिपीट भी तो होते जा रहे हैं, और यही कहानी है। चलिए अब इनको पहचानेंगे कैसे? सर पहचान बताओ। पहचान होती है, एक होता है शांत दशमलव। तो सबसे पहले शांत दशमलव को कैसे पहचानोगे? किसी भी भिन्न को देखकर पहचान अगर हो जाए तो मजा नहीं आ जाएगा क्या? बताओ दोस्तों। अगर मैं बोलता हूं कि कोई भी मेरा टर्मिनेटिंग डेसिमल है, कोई भी मेरा टर्मिनेटिंग डेसिमल है, अगर मैं उससे पूछूं आपसे कि यार देख के बताना पड़ेगा, तो अगर आप देखते ही बता दो तो आपको मजा नहीं आ जाएगा क्या? तो टर्मिनेटिंग डेसिमल की पहचान कैसे होगी, एग्जाम्पल देता हूं।
जैसे कि मैंने बोल दिया, अगर मैं अंश की बात करूं या हर की हर की बात मैं कर रहा हूं, अगर मैं डिनोमिनेटर की बात करूं और डिनोमिनेटर मेरा टू की पावर में जा रहा है या डिनोमिनेटर मेरा फाइव की पावर में जा रहा है, डिनोमिनेटर या तो मेरा टू की पावर में जा रहा है, डिनोमिनेटर या तो मेरा फाइव की पावर में जा रहा है, तो fraction हमेशा शांत दशमलव भिन्न होगा, हमेशा शांत दशमलव भिन्न होगा। ये बात लिख के रख लो बात को। और आप दुनिया भर के जितने भी एग्जाम्पल्स की बात करें, अगर आपसे कोई पेपर में पूछे भी कि कैसे पहचानेंगे, तो सबसे बड़ी पहचान इसकी यही है। शांत दशमलव की सबसे बड़ी पहचान यही है कि आपका जो ये fraction है शांत दशमलव भिन्न होगा। कब होगा? जब उसका जो अंश है, जो जो उसका हर है वो टू की पावर m या फाइव की पावर m में हो या टू की पावर m into five की पावर n में हो, मतलब इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन में हो या इंडिविजुअली वो हो, चलेगा। बात समझ में आ रही है क्या? बोलिए हाँ या ना। चीजें क्लियर हैं? यस, ओके। अब आते हैं अपन अशांत। अशांत दशमलव आपको जनरली देखने को मिलती हैं नॉन टर्मिनेटिंग। समझ में आ रही है ना बात? ये होती है नॉन टर्मिनेटिंग, यानी कि अगर आपकी जिंदगी में कभी भी ये एग्जांपल आ जाए, मैं आपसे पूछता जाऊंगा, तीन बटे आठ शांत है अशांत है? अरे सर शांत है। क्यों? क्योंकि दो की पावर आ रही है नीचे। मैं अगर आपसे बोलता हूं सात बटे चौबीस शांत है या अशांत है, आप बोलेंगे ये अशांत है। अब मुझे रीजन बताइए आप सभी लोग कमेंट करके, सर ये रीजन है इसके पीछे, मैं ये डेफिनेटली बोल रहा हूं ये अशांत है, आप बताइए, और मैं ये बोल रहा हूं ये शांत है, दोनों में आपको अंतर बताना है, चीजें बतानी है, बताइए जल्दी से। ये अशांत क्यों है, कोई बता सकता है क्या? आप में से कोई भी बच्चा बता सकता है मेरे को? हाँ, यहां पर इसलिए सर अशांत है क्योंकि यहां पर आठ गुणा तीन तो है, लेकिन आठ भी, आठ चलो दो की घात तीन भी है, लेकिन इस तीन का क्या काम? तो तीन का कोई काम नहीं है, इसलिए तीन अगर आ गया तो तीन अगर आ गया तो इसी वजह से ये जो भिन्न है या ये जो fraction है ये अशांत बन गई। बात समझ में आ रही है क्या? Exactly exactly. अब मैं अगला एग्जांपल देता हूं आप लोगों को। मैं लिखता हूं इक्कीस बटे चौबीस। अब ये शांत है अशांत है? इक्कीस बटे चौबीस ये शांत भिन्न है अशांत भिन्न है बताओ।
तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरे दोस्तों सबसे पहले इसको सरल भिन्न बनाएंगे, सात से काटेंगे तीन बार, सॉरी तीन से काटेंगे सात बार और तीन से काटेंगे हम इसको आठ बार। अब मैं इसको देखूंगा और उसके बाद मैं कहूंगा कि ये शांत है। बात मेरी समझ में आ गई क्या? तो अब आपने ये कंक्लूजन समझ लिया कि आपको कोई भी भिन्न को अगर शांत और अशांत पहचानना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उस फ्रैक्शन को सही तरीके से सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। You have to convert in simplest form of the fraction. तब आपको चेक करना पड़ेगा कि डिनोमिनेटर में दो की पावर आ रही है क्या, बोले आ रही है, इसका मतलब शांत है। तो आप अब किसी भी भिन्न को तुरंत पहचान पाएंगे क्या? हाँ या ना में जवाब दे दीजिए। और वीडियो को भाई दबाकर लाइक शेयर करिए बहुत तगड़े तरीके से, बहुत मजा आने वाला है। जो बच्चा अभी से तैयारी शुरू कर रहा है सीजीएल की, वो डेफिनेटली सीजीएल क्रैक करेगा, ये मैं लिख के दे देता हूं। हाँ, क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म में। अब आते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। तो बस इसके अलावा जितने भी होंगे वो सारे के सारे नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, जितने भी होते हैं। जैसे कि एग्जांपल आप कितने ही ले लो, लो एक बटे तीन ले लो, एग्जाम्पल आप ले लीजिए जैसे कि दो बटे तीन ले लीजिए, एग्जाम्पल आप ले लीजिए एक बटे सात ले लो, एग्जाम्पल आप ले सकते हो एक बटे छह ले लो। अब जितने भी ले लो आप, ये सारे के सारे आपके नॉन टर्मिनेटिंग हैं। हाँ, अब आप बता दो मेरे को, जैसे कि बाईस बटे सात ले लो, ये भी आपका नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है। और नॉन टर्मिनेटिंग के साथ साथ इसकी दो शर्तें होती हैं। एक होती है नॉन टर्मिनेटिंग में नॉन रिकरिंग, नॉन टर्मिनेटिंग के अंदर होता है एक नॉन रिकरिंग, यानी कि जो अनावृत्ति होते हैं। आप समझ पा रहे हो मेरी बात? यानी कि ऐसे जो दशमलव भिन्न जो रिपीट नहीं करते अपने आप को, रिपीट नहीं करेंगे वो, और ऐसे दशमलव भिन्न जो आवृत्ति होते हैं। मतलब इसी के अंदर नॉन टर्मिनेटिंग के अंदर भाई देखो, पहली बात तो जो अशांत होगा उसी की बात कर पाऊंगा, शांत तो शांत है बेचारा, इसमें तो क्या आवृत्ति और क्या अनावृत्ति, उसी की बात चलेगी, क्योंकि उसी के दो भाग बन जाएंगे। उसमें एक तो नॉन रिकरिंग होगा, यानी कि एक ऐसा दशमलव जो कभी भी पकड़ में नहीं आ रहा है, रिपीटिंग नहीं है वो, और एक ऐसा जो आवर्ती है। जनरल केसेस में, जनरल केसेस में आवर्ती ही मिलते हैं, लेकिन कुछ ऐसे केस हैं जहां पर अनावर्ती मिलते हैं। जैसे कि आप ये देखेंगे पाई का मान, आप ये कहते हैं सर पाई का मान तो मैं बाईस बटे सात लेता हूं, तो बाईस बटे सात पाई का एग्जैक्ट मान नहीं है, पाई का मान अभी तक तो निकाला ही जा रहा है। तो पाई एक तरीके से आप अगर बोलते हो तो आप non recurring non terminating decimal बोल सकते हो। ई का मान, इनकी वैल्यू हमें पता नहीं है, देखो लिटरली बता रहा हूं, अभी तक किसी को नहीं पता। बाईस बटे सात क्यों है? क्योंकि बाईस बटे सात को जब आप कैलकुलेटर से डिवाइड करोगे तो बाईस बटे सात रिपीटिंग है, इसलिए यहां है। इन दोनों को बराबर हम मानते हैं गणित में सॉल्व करने के लिए। इनकी क्या एग्जैक्ट वैल्यू बराबर है? ऐसा नहीं है, एग्जैक्टली ये दोनों बराबर नहीं है, यानी कि पाई और बाईस बटे सात एग्जैक्टली इक्वल नहीं है। ये केवल और केवल हमारी मानने के ऊपर डिपेंड करता है। कोई दिक्कत? ठीक है, हाँ, तो ये बात समझ में आनी चाहिए आप लोगों को। आवर्ती में आ गए हम, चलिए अब आते हैं आगे। जो पॉइंट है वो पॉइंट बता दे रहा हूं, जो मेन पॉइंट है। हाँ, ई भी एक कांस्टेंट होता है। अब आते हैं non terminating, non terminating non recurring, sorry non terminating recurring decimal to fraction, यानी कि किसी नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना, यह क्वेश्चन बनता है पेपर में। वीडियो को शेयर कर दीजिए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर कल को मैं ये लिख दे रहा हूं, पॉइंट तीन के ऊपर बार है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये होता है पॉइंट तीन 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 अनंत तक जा रहा है। कल को मैं ये लिख दे रहा हूं पॉइंट फाइव थ्री में थ्री के ऊपर बार है, इसका मतलब क्या है? Point five three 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 three. इसके बाद मैं लिखता हूं पॉइंट सात सौ पच्चीस में पच्चीस के ऊपर बार है तो पॉइंट सात पच्चीस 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 ऐसे। मेरी बात अगर समझ में आ गई है तो बताइए। अगर मैं लिख दे रहा हूं पॉइंट एक सौ बीस में, एक पॉइंट बारह में ये है एक पॉइंट दो के ऊपर बार, sorry point one two two two, जिसके ऊपर बार है वही रिपीटिंग होता है, ये बात याद रखना। तो अब इन्हीं इन्हीं सभी को अगर मान लीजिए ढंग से लिखा जाए तो इनकी पी बाई क्यू फॉर्म क्या होगी, ये प्रश्न आपसे पेपर में पूछा जाता है। अब उन्हीं पर ही हम चर्चा कर रहे हैं, उसके बाद हम क्वेश्चंस पर आ जाएंगे, ठीक है। हाँ, इसकी पी बाई क्यू फॉर्म कैसे निकालेंगे, कैसे निकाली जाती है, इन सब चीजों पर हम चर्चा करने बैठ रहे हैं। अब आइए सभी लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैं आपको बहुत तगड़ा कंसेप्ट बताता हूं, कंसेप्ट समझ लीजिए, मैं आप बहुत आसानी से इस कंसेप्ट को समझाता हूं आपको।
जैसे मैंने लिया पॉइंट तीन के ऊपर बार ले लिया मैंने, तो आपका ये बार है ना, ये आपका बार देता है डिनोमिनेटर में नाइन, और जो संख्या है वो ऐसे के ऐसे रख दो। अगर मैं बोल देता हूं पॉइंट फाइव थ्री के ऊपर बार है ना, तो आपसे मैं ये कहना चाह रहा हूं कि फिफ्टी थ्री में से क्या घटा दो, जिसके ऊपर छतरी नहीं है ना वो घटा दो, और उसके बाद में जिसके ऊपर छतरी है उसका नौ और जिसके ऊपर नहीं है उसका जीरो, यानी कि ये कितना आ जाएगा अड़तालीस बटे नब्बे। इसी प्रकार अगर मान लीजिए मैं पॉइंट बारह में दो के ऊपर बार लिख रहा हूं, तो मैं क्या करूंगा, बारह, बारह में से मैंने एक घटाया, जिसके ऊपर बार है उसका नौ, जिसके ऊपर नहीं है उसका जीरो, ग्यारह बटे नब्बे। इस तरह से कन्वर्ट करना होता है, यानी कि जिसके ऊपर बार है उतने नौ नीचे आ जाएंगे, जिसके ऊपर नहीं है उसे घटाया भी जाता है और उसका जीरो भी दिया जाता है डिनोमिनेटर में। बात अगर समझ में नहीं आई है कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अभी तो मैं इसके एग्जाम्पल्स करा रहा हूं आपको। आइए अगले एग्जाम्पल्स आप लीजिए और मुझे करके बताइएगा, मैं आपको समय दे दूंगा, आप अपनी मर्जी से करके बताना, गलत करो या सही करो वो अभी पता लग जाएगा। तीन सौ पैंतालीस में इसके ऊपर बार मैंने लिख दिया, नाइन फोर थ्री में नाइन फोर थ्री के ऊपर बार मैंने लिख दिया, वन फोर सेवन में फोर सेवन के ऊपर बार मैंने लिख दिया, टू एट नाइन में केवल नाइन के ऊपर बार। मुझे इन सभी की पीवाईक्यू फॉर्म बताइए आप। देखिए भैया तीन सौ पैंतालीस है, जिसके ऊपर बार नहीं है उसको घटा दो, जिनके ऊपर बार है उसका नौ नौ, जिसके ऊपर नहीं है उसका जीरो। इसी प्रकार यहाँ तीनों के ऊपर बार है, कुछ घटाने के लिए तो है नहीं, तो क्या कर दो, तीन नीचे नौ लगा दो। इनमें क्या है, एक सौ सैंतालीस है, जिसमें एक जिसके ऊपर बार नहीं है उसे घटा दो, और जिसके ऊपर बार है दो है, नौ नौ, इसका जीरो बराबर। इसी तरह से टू एटी नाइन है, टू एटी नाइन में से अट्ठाईस को घटा दो, और जिसके ऊपर बार है उसका नौ लगा दो, जिसके ऊपर नहीं है उसका जीरो। अब पहले तो ये बताओ जिस जिस बच्चे ने ऐसे, ऐसे ही किया है वो मुझे बता दो कि सर मैं, मैं हूं सर आपका प्यारा स्टूडेंट। चलिए तो मैं ये कह सकता हूं, अब इनको आप कन्वर्ट चाहे भले ही कर लीजिए, जैसे कि ये आ गया तीन सौ बयालीस बटे नौ सौ नब्बे, नौ सौ तैंतालीस बटे नौ सौ नब्बे, एक सौ छियालीस बटे नौ सौ नब्बे, नौ में से आठ गया तो एक, दो सौ इकसठ बटे नौ सौ, नौ से कट जाएगा ये, तो नौ दूनी अठारह और नौ दूनी अठारह, आठ नौ नाम इक्यासी, उनतीस बटे सौ। देखो ऐसे बोल सकते हैं इसको, ठीक है sir. Nine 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 second वाला, ओ सॉरी इसमें नाइन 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 आएगा, तो नाइन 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 ही है ना, हाँ समझदार हो आप तो, ठीक है my dear. समझ में आ रहा है सबको? यस या नो में जवाब दीजिए। मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? यस या नो में जवाब दीजिए, ठीक है। क्या कन्वर्ट करना आप सीख गए हैं? बोलिए, सीख गए हैं? चलिए, अब कभी कभार ऐसा भी आपके साथ हो सकता है सर, कैसा हो सकता है? एग्जाम्पल के तौर पर यहां आपको बार दे दे, एक के ऊपर बार, जबकि ऐसा संभवतः नहीं होता है, लेकिन मान लो दे दे, तो इसका क्या मतलब है कोई बता सकता है क्या आप में से कोई भी स्टूडेंट? पॉइंट के आगे पूर्णांक आते हैं, हमेशा पूर्णांक आते हैं, उसके बगल में डेसिमल कहलाते हैं। अब पॉइंट, एक एक चीज को समझना मेरे साथ पढ़कर कि पॉइंट के बगल में डेसिमल है, पॉइंट के आगे अगर बार आ गया उसका क्या सेंस है? उसका एक सेंस है, हाँ हम इसे सॉल्व कर सकते हैं, माइनस वन प्लस का पॉइंट बारह, अब इसका जो मतलब है पॉइंट अट्ठासी से है, वो भी माइनस में, ठीक है। हाँ, और अगर मैं आगे बात करना चाहूं आपसे एग्जाम्पल के तौर पर कि कब कल को मैंने ये लिख दिया तीन पॉइंट एक के ऊपर बार और दो, तो क्या कुछ कर पाओगे इसका? नहीं निकाल सकते। सी एंड डी, हमेशा जो बार आएगा वो लास्ट वाले अंक पर आएगा, तभी बात बनेगी, वरना नहीं बन पाएगी बात। बात समझ में आ रही है ना? अब बुद्धि चल रही है ना मेरे दोस्तों? हाँ, तो ये छोटे छोटे ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पर आपको फंसा सकता है, हम बचा लेंगे। क्लियर है? समझ में आ रही है बात? एक बार जोरदार तरीके से थम्स अप हो जाए भैया। चलो सभी लोग थम्स अप कर दो फटाफट से। हाँ, ये ये बार हमेशा पीछे वाले पर ही रहेगा, ये बात बुद्धि पे दिमाग बैठा लेना, या फिर डेसिमल के आगे रह सकता है बस। चलिए, बहुत खूबसूरत। अब इन पे और क्या हो सकता है, इन पर और कुछ विचार भी अगर मैं करता हूं तो विचार इस तरह से चल रहा है मेरा, मेरा जो विचार है, आ, मेरा प्रोस्पेक्टिव ये कहता है कि मैं चाहता हूं कि एक इस तरह का एग्जांपल आपके पेपर में अगर आ जाता है कि पॉइंट सिक्सटी वन के ऊपर बार प्लस पॉइंट थर्टी थ्री के ऊपर बार प्लस पॉइंट नाइनटीन के ऊपर बार, तो ये किसके इक्वल है? तो point six one six one six one six one ऐसे जोड़ लिया करो डायरेक्ट। डायरेक्ट भी जोड़ लोगे तो कोई गड़बड़ होने की संभावना नहीं रहेगी।
नौ और तीन बारह और एक तेरह, दस और एक ग्यारह, नौ और तीन बारह और नौ और तीन बारह और दो चौदह, दस और एक ग्यारह, फिर वही वाली बात, चौदह ग्यारह चौदह ग्यारह एक, तो यानी कि एक पॉइंट चौदह के ऊपर बार, यही आपका आ जाएगा आंसर हर बार। तो आप तरीके से इनको जोड़िएगा, ठीक है। हाँ, ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं भाई। आपको ये पता है ये रिपीटिंग ही तो है, और आप ये सोचेंगे सर इतना ही क्यों लिया, ऐसा नहीं है, मैं आगे भी ले सकता था, लेकिन एक एक पैटर्न पता लग जाना है बस अपन को। एक पॉइंट चौदह के ऊपर बार आ जाएगा, ठीक है। एक पैटर्न पता पकड़ने के लिए ये लिखा है मैंने, और कुछ भी नहीं है मेरा रीजन इसके पीछे लिखने का। अंडरस्टैंड my dear, समझ में आ गई बात आप लोगों को? हाँ, नेक्स्ट, कल को मैंने एक एक मैंने इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिख दी या मिक्स फ्रैक्शन लिख दी, जैसे कि मैंने लिख दिया आठ सही एक बटे तीन प्लस मैंने लिख दिया नौ सही एक बटे दो। तो मेरे दोस्तों हमेशा एक बात याद रखना जीवन में कि जो ये होती है ये दो तरीके से मिलकर बनी होती है, आठ प्लस एक बटे तीन और नौ प्लस एक बटे दो। ये बात आपको समझ में आती है ना, तो आप डायरेक्टली एक काम कर सकते हो क्या, बड़े लोगों को बड़े लोगों को एक साथ जोड़ लीजिए, नौ और आठ सत्रह, और इन छोटे छोटे फ्रैक्शंस को एक साथ लिख दीजिए, एक बटे तीन और एक बटे दो। और आपको इनको सॉल्व करने का तरीका मैंने बताया, दो एकम दो, तीन एकम तीन, तो सत्रह प्लस पांच बटे तीन दूनी छह, सत्रह प्लस पांच बटे छह, पता होना चाहिए। देखो मैं, मेरा तो काम बताना है, खैर चलिए मैं अगर आगे बात करता हूं, आगे चर्चा करता हूं, तो आगे चर्चा का विषय मेरे पास यही है, नौ सही एक बटे दो माइनस एक सही चार बटे सात, बताओ क्या होगा। अब इसका भी एक प्रोसीजर समझिए पूरा का पूरा। आप आप नौ में से एक घटा दो, आठ आ गया। आप एक बटे दो में से आप माइनस का चार बटे सात घटाओगे, लेकिन क्योंकि ये भी माइनस में हो जाएगा फिर, तो सात एकम सात, सुनना, सात एकम सात और आठ, तो ये आ रहा है माइनस का एक बटे चौदह। तो यहां से क्या कर सकते हो, सात ले लिया, वन माइनस का एक बटे चौदह, सात प्लस तेरह बटे चौदह, सात प्लस तेरह बटे चौदह। आपने सात से एक उधार दे दिया उसको, है ना, एक ऐसे ऐसे दे दिया, भाई तू देख ले, एक उधार दे दिया ना भाई। सात को आप आठ को क्या लिख सकते हो, सात प्लस एक। अब एक में से एक बटे चौदह घटाना ज्यादा आसान है, अगर नहीं आया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आप ट्राई जरूर करिए। आप ट्राई नहीं करेंगे तो आपसे निराशा हो जाएगी मेरे को।
कोशिश करो भाई, क्या दिक्कत है बताओ, दिक्कत मुझे बताओ। सर एक माइनस एक बटे सात कर दिया, गलत हो जाएगा ना, एक माइनस एक बटे चौदह है वो, क्योंकि जो हमने सॉल्व किया सात एकम सात, चार दूनी आठ, सात में से आठ गया तो माइनस एक और सात दूनी चौदह, यही बताया था। अब यहां माइनस तो घटेगा नहीं, तो आप क्या करो आठ को सात प्लस एक लिख दो, तो एक माइनस एक बटे चौदह कर दो, तेरह बटे चौदह आ जाएगा सात से। ठीक है भाई, देखिए नेक्स्ट, ग्यारह सही तीन बटे चार माइनस नौ सही एक बटे आठ, चलो करके बताओ, कर दो, फिर आगे क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं। सभी लोग एक्साइटेड हैं या नहीं है ये भी बता देना। सो बेसिकली क्या हम कह सकते हैं क्या आपसे कि 11 में से 9 गया तो 2 आया, प्लस तीन बटे चार माइनस का एक बटे आठ, तो आठ या चौबीस में से चार गया तो बीस बटे आठ चौके बत्तीस, तो दो प्लस चार पंजे बीस, चार अट्ठे बत्तीस, इक्कीस बटे आठ। कैसा लगा? चलो ठीक है my dear, एहसान है भाई आपका, मतलब आपको पढ़ने के लिए भी कितना कष्ट उठाना पड़ रहा है बताओ। इसलिए तो बच्चा आजकल सीख नहीं पा रहा है। प्रॉब्लम बच्चे के साथ इतनी सारी हो रही है कि वो ये समझ रहा है कि पढ़ाई अगर कोई करवा रहा है मुझे तो मेरे लिए बहुत बड़ा काम है वो मैं कर रहा हूं, इससे सामने वाले टीचर को फायदा हो रहा है, वो बार बार पढ़ा रहा है वो। ये प्रॉब्लम है बच्चे के साथ, और इस इस सोच के साथ आप फिर आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, और इस सोच के साथ आप बस तर्क और वितर्क पर रह जाते हो और कमेंट पर रह जाते हो। बस पढ़ाई करो डियर, मेहनत सब कर रहे हैं ना। चलिए आइए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस पर। पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा, चलिए जवाब दीजिए आप। अब सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं हम लोग, स्टार्ट करते हैं आज से। पहला क्वेश्चन ये रहा, ट्राई करिए, जिसने भी होमवर्क में भी किया होगा वो भी बताए मुझे आंसर क्या आएगा, और वीडियो को लाइक शेयर भी करते जाएं।
एक भिन्न का हर अंश से तीन ज्यादा है, तो मैंने अंश को x मान लिया, हर कितना हो जाएगा, तीन ज्यादा हो जाएगा। दूसरी भिन्न का जो अंश है वो पहली भिन्न के हर का चार बटे पांच है। दूसरी भिन्न का आ, हर जो है अंश से, अगर ये अंश है तो हर ये है। दूसरी भिन्न का जो अंश है पहली भिन्न के हर से हर का चार बटे पांच है, पहली भिन्न के हर का चार बटे पांच है, दूसरी भिन्न का जो अंश है। दूसरी भिन्न आपको दे रखी है कितनी, बारह बटे सोलह। तो पहली भिन्न क्या है, दूसरी भिन्न का, दूसरी भिन्न का अंश पहली भिन्न के हर का तीन बटे चार बटे पांच है। कर दिया भाई। दूसरी भिन्न भी आपको दे रखी है भाई, बड़ा एक्साइटमेंट है इसमें तो। मैं अंश को अंश के बराबर करके देखूं क्या, चार तिया बारह, तीन पंजे पंद्रह, एक्स प्लस तीन बराबर हो गया पंद्रह, एक्स बराबर हो गया बारह। अगर मैं एक्स बराबर बारह मान रहा हूं तो दूसरी हर कितना हो जाएगा पंद्रह, तो बारह बटे पंद्रह आंसर आ गया। और चार तिया बारह, सॉरी तीन चौके बारह, चार बटे पांच नहीं है, बारह बटे पंद्रह ही आंसर होगा, बी ऑप्शन। क्वेश्चन बढ़िया है। अगला करिए, निम्न में से सबसे छोटी भिन्न कौन सी है? इसको कौन से मेथड से कर सकते हो आप? इसको परसेंटेज वाले से भी कर सकते हो। तीन बटे चार होता है सेवेंटी फाइव परसेंटेज, एक बटे दो होता है पचास परसेंटेज, दो बटे तीन होता है छियासठ परसेंटेज और एक बटे तीन होता है तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंटेज। सबसे छोटा पूछा गया है, ये एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है कि सबका जो अंतर है वो कितना आ रहा है, तीन बटे चार का अंतर एक आ रहा है, इसका अंतर भी एक आ रहा है, इसका अंतर भी एक आ रहा है और इसका अंतर दो आ रहा है। तो आप दो एलसीएम ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा छः, ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा एक। तो सबसे छोटा यही आ रहा है। तो दोनों तरीके से मैंने बता दिया। सबसे छोटी कौन सी है, इसमें भी आप वही दिमाग लगा सकते हैं कि जो डिफरेंस आ रहा है यहाँ पाँच आया, डिफरेंस आया यहाँ एक आया, डिफरेंस आया यहाँ एक आया, डिफरेंस आया यहाँ पाँच आया। तो पाँच अगर ले रहे हो तो यहाँ तो आ जाएगा दो, क्योंकि पाँच चौके बीस और यहाँ पाँच तिया पंद्रह और यहाँ हो जाएगा तीन। तो सबसे छोटा पूछा गया है यानी कि ए ऑप्शन।
ठीक है, नेक्स्ट, सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? सेम इसमें भी वही काम कर सकते हो। यहां आ रहा है अंतर पांच, यहां अंतर आ रहा है दो, यहां अंतर आ रहा है चार और यहां अंतर आ रहा है एक। तो एलसीएम आप ले लो बीस, बीस बनाने के लिए यहाँ चार का गुणा करना पड़ेगा चार, यहाँ पर दस का गुणा करना पड़ेगा तीस, यहाँ पर पांच का गुणा करना पड़ेगा पच्चीस और यहाँ पर बीस का गुणा पड़ना पड़ेगा सौ। तो सबसे बड़ी कौन सी है? पांच बटे छह। बोला कोई दिक्कत है तो बताओ, है ना। तो आप तरीके से काम करोगे तो सारे आंसर आ रहे हैं, देख लो आपके पास। अच्छा ये दे रखा है सर सबसे बड़ी भिन्न का बताओ क्या होगी इनमें से। तो अब आपके पास मेथड तो बहुत सारे हैं, दो बटे तीन हो गया, पांच बटे छह हो गया। अब आप क्या लगाना चाहते हो? अब सबसे बड़ा और सबसे छोटा के लिए क्रॉस मेथड भी चलता है। अब मैं इसको क्रॉस मेथड से करा देता हूं। मेथड्स आ रहे हैं अपने पास, आपको भी मैंने सारे मेथड बता रखे थे। क्रॉस मेथड कहता है कि सबसे बड़ा निकालना है ना तो लड़ाई करवाना शुरू करो। छह दूनी अठारह, पांच तिया पंद्रह, ये जीता तो ये आउट हो गया गेम से। फिर इन दोनों की लड़ाई हो गई, पंद्रह दूनी तीस, ग्यारह तिया तैंतीस, तो ये आउट हो गया। अब ये विनर है। अट्ठासी और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, ये विनर है मेन, सात बटे आठ। तो सात बटे आठ सबसे बड़ी भिन्न होगी। तो आप ऐसे लड़ाई करवाओ। अब देखो ये बोला गया है कि माइनस चौबीस बटे बीस का परिमेय समतुल्य है जिसका हर पच्चीस हो। तो माइनस चौबीस बटे बीस का जिसका हर पच्चीस होना चाहिए। तो मैं जब इसको देखता हूं दोस्तों तो ये कितना निकल कर आ रहा है, चार पंजे बीस, चार छिकी चौबीस। अब पच्चीस बनाने के लिए पांच का ही तो गुणा करना पड़ेगा यहां पर, तो ये आ रहा है सर तीस बटे पच्चीस, लेकिन माइनस में आएगा। मजा आया क्वेश्चन करके। और ऐसे क्वेश्चन अगर पहली बार पेपर में आ जाए ना तो सत्तर परसेंट बच्चे ही करके आएंगे, तीस परसेंट नहीं करके आएंगे, ये ध्यान रखना, क्योंकि उनको अचानक से समझ में ही नहीं आएगा कि क्वेश्चन कह क्या रहा है और हमें निकालना क्या है, क्योंकि कल ही मैंने आपको समतुल्यांक पढ़ाया है। अगला देखिएगा, आरोही क्रम बताना है। अब क्या लोगे, तीन बटे सात ले दिया, चार बटे पांच लिया है, सात बटे नौ लिया है, एक बटे दो लिया है और तीन बटे पांच लिया है। अंतर क्या क्या आया देखो, अंतर आया देखो, यहां अंतर आ रहा है चार, यहां अंतर आ रहा है एक, यहां अंतर आ रहा है दो, यहां अंतर आ रहा है एक, यहां अंतर आ रहा है दो। एलसीएम अगर ले ले तो चार ले लो, तो यहाँ तीन आ गया, यहाँ आ गया चार चौके सोलह, दो का देंगे चार में तो सात दूनी चौदह, चार एकम चार और तीन दूनी छह। क्या कर रहा हूं मैं दोबारा से बताता हूं। एलसीएम चार ले लेते हो तो आप इस चार में चार का भाग दोगे तो एक बार जा रहा है तो तीन का एक से गुणा किया, एक का भाग दोगे चार में तो चार बार जा रहा है तो चार चौके सोलह कर दिया, दो का भाग दोगे चार में दो बार जा रहा है तो सात दूनी चौदह कर दिया, एक का भाग दोगे चार में चार बार जा रहा है तो चार एकम चार कर दिया, दो का भाग तो तीन दूनी छह कर दिया।
तो भैया ये सारा है आरोही क्रम में जमाना है। आरोही क्रम क्या होता है? आरोही क्रम कौन सा होता है? छोटे से बड़ा, यानी कि सबसे छोटा, सबसे छोटा है तीन बटे सात, उसके बाद एक बटे दो, उसके बाद एक तीन बटे पांच, उसके बाद सात बटे नौ और सबसे बड़ा चार बटे पांच। ये अपना आरोही क्रम हो गया, छोटे से बड़ा। कौन सा है? बी ऑप्शन। सही बात है क्या? चलिए बी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ चुका है। अगला करेंगे, निम्न में से कौन सी भिन्न सबसे छोटी है सर? तो कौन सी भिन्न सबसे छोटी है, तरीका क्या बताया था? अंतर देख लो, अंतर विधि काम आ जाएगी नहीं आ जाएगी, जो एलसीएम वाली विधि बताई थी, क्योंकि सबका अंतर अगर समान है तो टेंशन ही मत लो, जो सबसे छोटा न्यूमरेटर है वही सबसे छोटा भिन्न होगा। तो सबसे छोटा दस बटे ग्यारह है, यही आंसर है। कैसा लग रहा है बताओ? क्योंकि जो सबसे छोटा है ना वही आंसर है, और जो सबसे बड़ा है ये सबसे बड़ा होगा। एक सेकंड में आंसर दे सकते हो। किसी को कोई परेशानी भैया खींच के दिल से लाइक शेयर करो, ये आप लोगों के लिए शुरू किया गया है लक्ष्य बैच, और इसमें पूरा सिलेबस मैं कवर कराने वाला हूं शानदार तरीके से। बस तरीके से पढ़ना है आप लोगों को और निश्चिंत होकर। लेकिन एक काम मेरा करना पड़ेगा आपको कि इस वीडियो को शेयर जरूर करना है हर विद्यार्थी तक, जिससे पहुंच जाए, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जाता है, प्रॉब्लम ये है। चलिए नेक्स्ट करिए। अब ये देखिएगा, जवाब दीजिए इसका। तीन बटे दो। अब देखो यहां देखो तीन बटे दो आ रहा है, चार बटे तीन आ रहा है। अब ये पता है क्या है, इम्प्रॉपर भी है इसमें कुछ कुछ क्या ज्यादा इम्प्रॉपर है, तो सबसे बड़ा तो क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट। ये 1.5 है, ये 1.33 है, ये 0.8 है, ये सात एकम सात, तो सबसे बड़ा 1.5। नेक्स्ट, सबसे छोटी सबसे बड़ी कौन सी है? डी ऑब्वियसली है ना भाई, सबसे बड़ी। मतलब ये तो क्वेश्चन आते ही आते हैं पेपर में। नेक्स्ट, सबसे छोटी बता दो फटाफट फटाफट बता दो, इनमें टाइम नहीं लगना चाहिए क्योंकि समय लगेगा तो फिर मतलब क्या है। सबसे छोटी, अब यहाँ आप देख सकते हो अलग अलग है, तो यहाँ दो का अंतर है, यहाँ भी दो का अंतर है, यहाँ एक का अंतर है, यहाँ भी दो का अंतर है। तो यहाँ एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लिया दो, तो ये हो जाएगा सर ग्यारह, ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा पाँच। तो सबसे छोटी क्या आंसर है भैया? डी।
आप अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही क्रम के लिए अंतर देखो सबका दो दो आ रहा है ना, तो अब जो सबसे छोटा, भाई सबसे जो बड़ा है वो यहाँ आ गया ग्यारह बटे तेरह, उसके बाद सात बटे नौ और बड़े से छोटा है ना, सात बटे नौ और तीन बटे पांच, ये ऑर्डर होगा। ग्यारह बटे तेरह, सात बटे नौ, तीन बटे पांच, सी ऑप्शन। अंतर सेम है तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो बड़ा, यानी कि जिसका अंश बड़ा वो बड़ा और जिसका अंश छोटा वो छोटा। क्या दिक्कत है बताओ, कोई परेशानी तो नहीं आ रही है ना? बताते रहना भाई, है ना। निम्नलिखित में से सबसे बड़ी भिन्न है, अब इनमें से सबसे बड़ी भिन्न क्या है? सबका अंतर एक आ रहा है तो जो बड़ा वो बड़ा, जो छोटा वो छोटा, तो बड़ा कहाँ है? ये रहा, ये आंसर है, क्योंकि सबका अंतर एक आ रहा है, अंश और हर का अंतर एक है, तो जो बड़ा वो बड़ा, जो छोटा वो छोटा। नेक्स्ट, इनमें से सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर, तो सबसे बड़ी क्या हो जाएगी? इनका देखिए यहाँ एक आ रहा है, यहाँ दो आ रहा है, यहाँ तीन आ रहा है, आप ले सकते हो, वैसे भी देख सकते हो छियासठ परसेंट, साठ परसेंट और अपने पांच बटे आठ यानी कि बासठ पॉइंट पांच। तो सबसे बड़ी हो जाएगी कितनी? दो बटे तीन, और सबसे छोटी कितनी हो जाएगी? साठ। पांच दूनी दस, तीन तीन नौ, एक बटे पंद्रह आंसर आने वाला है। उनका अंतर पूछा है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर, ठीक है। दो प्राप्त करने के लिए एक बटे दो में क्या जोड़ना चाहिए? तो एक बटे दो में अगर आप तीन बटे दो जोड़ोगे तब जाके ही आपका दो प्राप्त होगा, क्योंकि चार बटे दो हो जाएगा फिर, तो आंसर कितना आ जाएगा? A option. एक बटे तीन, चार बटे तीन और तीन बटे चार का योग, तो यहां मैंने क्या सिखाया आपको, एक बटे तीन, चार बटे तीन को तो जिनका हर समान है उनको डायरेक्ट जोड़ लिया जाता है पांच बटे तीन। और फिर अगर आपके पास भिन्नों को जोड़ने का फॉर्मूला है, जैसे पांच चौके बीस, तीन तिया नौ, उनतीस बटे बारह, बी ऑप्शन। दो सौ का तीन बटे पांच, तो ये कितना आ गया एक सौ बीस, और तीन सौ का एक बटे दो यानी कि डेढ़ सौ में क्या अंतर है? तो अंतर आप देख रहे हो तो बड़े में छोटा घटा दो, तीस अंतर है। अगला, पांच सही दो बटे पांच प्राप्त करने के लिए इसको किस संख्या से गुणा करना चाहिए? तो पांच दूनी दस और एक ग्यारह बटे पांच है, इसको किस संख्या से गुणा कर दूं जिससे कि पच्चीस दो सत्ताईस बटे पांच बन जाए? तो पांच से पांच कट गया, x की वैल्यू आ जाएगी सत्ताईस बटे ग्यारह से गुणा करना है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ऑप्शन है। दोस्तों मजा आ रहा है नहीं आ रहा, प्लीज बताएं। ये सब कुछ इंटरेस्टिंग है, आपको ऐसे प्रश्न करना बहुत जरूरी है, वरना किसी चैप्टर में कोई टीचर करा ही नहीं सकता इन क्वेश्चनों को, क्योंकि ये हैं ही फ्रैक्शन के क्वेश्चंस, और फ्रैक्शन कोई पढ़ाएगा नहीं, क्योंकि आता है पेपर में लेकिन फिर भी नहीं पढ़ाते, पता नहीं क्यों। लोग तो बच्चों को आता है, अरे बच्चों को तो ये क्वेश्चन दिक्कत देते हैं पेपर में, छोटे छोटे होते हैं लेकिन दे देते हैं, दे देते हैं, क्या फर्क पड़ेगा इनका। और मंडे से अपना वो शुरू होने वाला है Simplification यहां पर।
माइनस दो बटे तीन प्राप्त करने के लिए माइनस पांच बटे सात में से कौन सी संख्या जोड़नी चाहिए? माइनस का दो बटे तीन प्राप्त करने के लिए तो x बराबर हो जाएगा माइनस का दो बटे तीन प्लस का पांच बटे सात, सात दूनी चौदह माइनस में पांच तिया पंद्रह और सात तिया इक्कीस, यानी कि एक बटे इक्कीस। माइनस एक बटे छः प्राप्त करने के लिए तीन बटे चार माइनस दो बटे तीन में क्या घटाया जाना चाहिए? तीन बटे चार माइनस दो बटे तीन से क्या घटना चाहिए जिससे कि माइनस का एक बटे छः प्राप्त हो जाए? तो x को इधर ले लो, तीन बटे चार माइनस के दो बटे तीन प्लस का एक बटे छः। तो एलसीएम अगर आप ले रहे हो तो एलसीएम आप ले लो बारह, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, चार दूनी आठ और छह दूनी बारह। तो ये हो गया सर x बराबर एक बटे चार, डी ऑप्शन। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। X प्लस पांच बटे सत्ताईस बराबर बारह बटे सत्ताईस, कितना आ रहा है? X बराबर हो जाएगा सात बटे सत्ताईस। कोई दिक्कत कर पा रहे हो? C option. निम्नलिखित समीकरण में n का मान ज्ञात करिए। लेटेस्ट क्वेश्चन है और कितना शानदार है देख लो आप खुद ही। तो सर देखो यहाँ तीन से गुणा करना है, ऊपर भी तीन से गुणा करना है, तो ये कितना आ गया तीन और दो पांच बटे नौ। अब पांच बटे नौ लाने के लिए n की वैल्यू क्या रखूं बताओ? चार रख दो और क्या, तभी पॉसिबल है। तो n की वैल्यू चार रख दो। हाँ भैया, आज जिनको भी मेरे फाउंडेशन बैच से जुड़ना है, प्रमाण बैच से जुड़ना है, आज लास्ट डे है ट्वेंटी परसेंट ऑफर का, सभी बच्चे जुड़ जाना भाई, है ना, जिनको भी जुड़ना है। ठीक है, अभी देखिए ये क्वेश्चन देखिए, तेईस तिया उनहत्तर और एक सत्तर और नब्बे बटे तेईस डिवाइडेड बाई इकतीस तिया तिरानवे और दस एक सौ तीन और पांच एक सौ आठ बटे इकतीस, नब्बे बटे तेईस इंटू इकतीस बटे एक सौ आठ, तीन से काटा मैंने तीस बार, तीन से काटा मैंने छत्तीस बार, छह से काटा मैंने पांच बार, छह से काटा मैंने छत्तीस बार, ये हो गया सर एक सौ पचपन बटे एक सौ अड़तीस।
C option. नेक्स्ट करें, पांच बटे आठ प्राप्त करने के लिए आठ बटे पांच में से कितना घटाना चाहिए? आठ बटे पांच में से कितना घटाना चाहिए जिससे कि पांच बटे आठ प्राप्त हो जाए? दोस्तों सच बताना, क्या ऐसे क्वेश्चन आप आप ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए तरसते हैं? हाँ बिल्कुल तर, आसान है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कठिन है ये, लेकिन आना चाहिए। बच्चे का जो बेस होता है ना कि कैसे लैंग्वेज को पकड़ना है, कि इसमें से क्या घटाऊं कि ये आ जाए, क्योंकि इन्हीं छोटे छोटे लैंग्वेज से बड़े बड़े क्वेश्चन बनते हैं अर्थमेटिक के। आठू आठू चौसठ में से आपने पचम पच्चीस घटा दिया तो ये आठ आठ पंजे चालीस हो गया, तो thirty nine upon forty, B option. Next, निम्न में भिन्नों को छोटी से बड़ी की ओर व्यवस्थित किया जाता है तो मध्य में कौन सी आएगी? एक बटे तीन होता है तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंटेज, ये इकतीस परसेंटेज, ये तीस परसेंटेज, ये इकतीस पॉइंट तीन है ना, और ये है point three zero three. So सबसे मिडिल में पांच ही तो हैं, मिडिल में कौन आएगी सबसे बड़ी? उसके बाद इकतीस और इकतीस, उसके बाद ये बीच में ये थर्टी वन परसेंट सी। हाँ ठीक है, चलिए अगला देखिए, दो बटे ग्यारह को माइनस पांच बटे चौदह के व्युत्क्रम से गुणा किया जाए तो क्या होगा? दो बटे ग्यारह को माइनस के पांच बटे चौदह से, तो चौदह बटे पांच कर दिया, माइनस हमेशा रहता है, चाहे व्युत्क्रम कर दो, तो ये आ जाएगा माइनस का अट्ठाईस बटे पचपन, बी ऑप्शन आ गया। अगला करें, सात सही आठ बटे नौ को मिश्रित भिन्न में परिवर्तित करने के लिए मिश्रित भिन्न में परिवर्तित किया जाए और अंश सत्तर प्लस एक्स हो तो एक्स का मान क्या होगा? वाह, नौ सात तिरसठ और आठ, तिरसठ और आठ हो जाएगा इकहत्तर बटे नौ, और अंश सत्तर प्लस एक्स हो तो एक्स की वैल्यू एक हो जाएगी, एक, सी। अगला, बहत्तर के बहत्तर किसके एक तिहाई होंगे? किसके एक तिहाई होंगे बहत्तर? बस एक्स की वैल्यू आ जाएगी 216। मजा आ रहा है? प्लीज बताइए और दिल से लाइक करिए जितने भी बच्चे देख रहे हैं। फर्क नहीं पड़ता कि कितने लोगों की भीड़ है, फर्क इस चीज से पड़ता है कि वो भीड़ जो है वो सिलेक्शन ले रही है या नहीं ले रही है। सिलेक्शन लेने वाली भीड़ चाहिए। हाँ चलिए नेक्स्ट भैया, और रात को आठ बजे सीटीएम जरूर लेना भैया ना, रात को आठ बजे जो कैच द मैच चल रहा है उसे लगातार फॉलो करना आप लोग। जितने भी बच्चे अभी सुन रहे हैं मुझे, डेली पढ़ना है, आज भी क्लास होगी, कल भी क्लास होगी, रात को आठ बजे सीटीएम जरूर लेते रहें।
देखिए इनको जब आप ऐसे भी जोड़ सकते हो, कोई मुझे दिक्कत नहीं है। पांच बटे नौ आप जानते हो लिखना इनको, क्योंकि अभी मैंने सिखाया था छह बटे नौ, सात बटे नौ और आठ बटे नौ। अब जब, जब अंश हर सेम है तो ये क्या सी भिन्न हो गई, लाइक लाइक fraction है, लाइक fraction. पंद्रह और पाँच बीस, छब्बीस बटे नौ, तो नौ दूनी अठारह और आठ, तो सही आठ बटे नौ करो। तो तीन से काट सकते हो इसको सोलह बार, और दो से काट सकते हो इसको कितनी बार, छत्तीस बार। तो x और y का न्यूनतम मान क्या होगा, न्यूनतम मान पूछा है तो सर चार से काट, चार से काट दो, चार चौक सोलह, चार नाम छत्तीस, बी। पांच बटे तीन, सात बटे पांच और छह बटे चार का अवरोही क्रम, तो सबसे बड़ा ये हो जाएगा सर पांच एकम पांच, एक पॉइंट छियासठ, पांच एकम पांच, एक पॉइंट चार और एक पॉइंट पांच, तो सबसे बड़ा पांच बटे तीन, उसके बाद में छह बटे चार, उसके बाद में सात बटे पांच। सी अवरोही क्रम में लिखना है। निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न आठ बटे पांच से अधिक और सात बटे चार से कम है, बताओ। आठ बटे पांच से तो ज्यादा होना चाहिए और सात बटे चार से कम, तो क्या करोगे, आठ बटे पांच लिख दो और सात बटे चार लिख दो, भिन्न को बीच में रखो। आठ तिया चौबीस और आठ पंजे चालीस, आठ तिया चौबीस और आठ पंजे चालीस। तो मैं ये देखता हूं सर, ऐसे करने की बजाय आप ये देख लो ना भाई कि पांच एकम पांच, ये एक पॉइंट छह आ रहा है और ये चार एकम चार, एक पॉइंट पिचहत्तर आ रहा है। अब आठ बटे तीन कितना है, तीन दूनी छह, ये आंसर नहीं हो सकता। दो बटे सात भी आंसर नहीं हो सकता, एक बटे चार भी नहीं हो सकता, आंसर यही होगा। चलिए, किसी भिन्न के अंश में 20 परसेंट की वृद्धि हो और हर में 5 परसेंट की कमी हो, तो ये भी देखो डायरेक्टली किया जा सकता है। अंश में अगर 20 परसेंट की वृद्धि हो गई तो अंश में अगर 20 परसेंट की वृद्धि हो गई तो यानी कि 120 लिख दूंगा, और हर में क्या हो गया 5 परसेंट की कमी हो गई तो कितना लिख दूंगा, पिचानवे लिख दूंगा, लिख दूंगा नहीं लिख दूंगा, तो आपका जो भिन्न है वो पांच बटे दो हो जाता है, बस हो गया काम। तो पांच से काट दिया मैंने 24 बार, तो x और y का जो रेशो आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है, पिचानवे बटे अड़तालीस।
बताओ मजा आया नहीं आया? चलिए, एक भिन्न का जो अंश और हर का अनुपात दे रखा है वो ये दे रखा है, अंश में से नौ घटाने पर नई भिन्न मूल भिन्न का इतना हो जाती है। मैं कहना चाहता हूं कि एक भिन्न भिन्न ये तीन बटे चार है। अब मैं बोलता हूं थ्री ए और चार ए मानो आप, इसमें से क्या कर रहे हो, नौ को घटा रहे हो आप अंश में से, तो जो बोला जा रहा है क्या कि नई भिन्न मूल भिन्न का दो बटे तीन, तो तीन बटे चार का दो बटे तीन हो जाती है। कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, तो क्या दिक्कत है, तीन से तीन यानी कि एक बटे दो हो गई एक तरीके से। तो बस सॉल्व कर लो, थ्री ए माइनस का नाइन बराबर टू ए, तो ए बराबर कितना आ गया नौ, तो अंश कितना हो जाएगा सत्ताईस। बोलो कोई दिक्कत? मजा आ रहा है ना? अगला और अंतिम क्वेश्चन कर लो कि एक भिन्न पांच बटे आठ के तुल्य है, अंश और हर का योग इतना है, तो इस भिन्न के हर और अंश में अंतर कितना होगा? देखो भाई योग कितना आ रहा है, तेरह रेशो, तेरह रेशो बराबर अगर एक सौ चार है तो एक रेशो बराबर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इनका अंतर कितना आ रहा है, तीन रेशो, तो तीन रेशो इनका अंतर आ रहा है, तो वो कितना हो जाएगा, चौबीस। दोस्तों कैसा लगा? लेकिन अभी होमवर्क भी मिलेगा पूरा, मैं प्लानिंग कर रहा हूं पूरी तैयारी। ये होमवर्क में क्वेश्चन है आपके छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैतालीस, चौवालीस, ये सारे क्वेश्चंस आपको होमवर्क में करने हैं। अब ये कब कराए जाएंगे बता सकते हो क्या आप लोग? ये अब मंडे को कराए जाएंगे, क्योंकि मंडे को Simplification शुरू होगा और उससे पहले Simplification शुरू होने से पहले आपके फ्रैक्शन के क्वेश्चन सॉल्व होंगे। ठीक है my dear, session कैसा लगा दिल से बताना, कितनी चीजें सीखी हैं आपने। और डेली लक्ष्य बैच में मेरे साथ जुड़िए ग्यारह बजे wifistudy यूट्यूब चैनल पर। ये बिल्कुल फ्री बैच है आप लोगों के लिए तैयारी का। लेकिन तैयारी पूरी कब होती है? जब उसकी प्रैक्टिस भी चलती जाए साथ के साथ में। तो रात को आठ बजे रेगुलर बेसिस पर कैच the math आप फॉलो करेंगे, ये मेरे से प्रॉमिस करिए आज ही। और अगर आप नहीं आ रहे हैं तो कृपया करके बिल्कुल भी आगे मत बोलना सर मेरी मैथ नहीं सुधर रही है। सुधरेगी कब? जब आप प्रैक्टिस भी साथ के साथ करते चलोगे। तो रात को आठ बजे जरूर आए, दुनिया के सारे काम छोड़ दो, क्लास जरूर लो रात को आठ बजे, ठीक है। चलिए, ये Unacademy पर होती है, फ्री क्लास होती है। आपसे कोई एंट्री कोड पूछे तो SAHIL10 लगा देना फ्री क्लास में, है ना। Unacademy पर जो फ्री क्लास होती है उसमें कोई एंट्री मांगे ना तो ये लगा देना कोड, साहिल जरा कोड है लो, ठीक है। साथ के साथ साढ़े बारह बजे अभी पीवाईक्यूज होंगे, साढ़े बारह बजे भी आप सेशन लीजिए, जहां पर अभी मैं प्रॉफिट लॉस के पीवाईक्यू करवाऊंगा। आज ये एंड हो जाएगा, फिर मंडे से नंबर सिस्टम शुरू होगा। तो दोनों जगह नए चैप्टर है, इधर Simplification उधर नंबर सिस्टम।
एकदम सॉलिड तैयारी चल रही है, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है मैथ के लिए। प्रमाण बैच नौ बजे चल रहा है, आज अंतिम मौका है जुड़ने का, क्योंकि आज लास्ट ऑफर का लास्ट डे है। अगर आप आज जुड़ जाते हो ऑफर में तो आपको छह सौ अड़तालीस रुपए का ये पड़ने वाला है मेरा बैच SAHIL10 लगाकर, क्योंकि अभी ट्वेंटी परसेंट का ऑफर है और आज लास्ट डे है ऑफर का। ठीक है, तो Unacademy पर जाइए, SSC maths by Sahil Khandelwal पे जाइए, SAHIL10 एज ए कोड लगाइए, Unacademy पर मेरे साथ जुड़ जाइए। ठीक है, चलिए सुप्रीम फाउंडेशन बैच नौ एसएससी नॉन टेक्निकल में भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, उस कैटेगरी में सुप्रीम फाउंडेशन बैच है, उसमें भी बीस परसेंट मिलेगा। तो उसके लिए आपको एसएससी नॉन टेक्निकल में जाकर Subscription लेना है SAHIL10 कोड लगाकर। ठीक है, चलिए, thank you so much, thank you for watching, take care, all the very best. Share कर दो, सब जगह फैला दो। पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी maths by Sahil sir पर, एज यू नो, जैसा कि आप जानते हैं।